नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपने YouTube channel top trending GK में। दोस्तों इस में देखने वाले हैं SSC CGL tier two exam जो 2 से 7 मार्च 2023 तक चल रहे हैं। तो इस पर एक्सपेक्टेड जीके के क्वेश्चन से जो 25 जीके के सवाल प्रत्येक सेट में आपके आएंगे, अति संभावित जीके के सवाल यहाँ पर रहने वाले हैं। बार बार जो टीसीएस कंपनी है, एसएससी है, जिन टॉपिक से सवाल रिपीट करती है, तो आपके आगामी शिफ्ट में जिन भी कैंडिडेट का एग्जाम है, यहाँ से आपको 4 से 5 सवाल देखने को मिल सकते हैं। इस प्रकार ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक के सारे क्वेश्चंस यहाँ पर कवर किए जा रहे हैं। वीडियो थोड़ा लेंथी होगा, एक बार वीडियो देख लीजिएगा। बाकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम चैनल की लिंक मिल जाएगी और उस लिंक से pdf भी आप रिवाइज कर लेंगे तो ईजिली ये सभी फैक्ट आपको याद हो जाएंगे। तो शुरुआत करते हैं आर्टिकल के साथ में, जहाँ से टीसीएस कंपनी है बार बार सवाल रिपीट करती है। और आर्टिकल में जैसे बात करें, प्रमुख रूप से सीएजी का आर्टिकल पूछ लेती है या फिर महान्यायवादी का पूछ लेती है, इलेक्शन कमीशन का पूछ लेती है, वित्त आयोग का पूछ लेती है। तो ये सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट अपन कवर करते हुए चलेंगे। आर्टिकल 76 है। आर्टिकल के बाद देखेंगे प्रमुख समितियां, उनकी स्थापना कब हुई, अध्यक्ष कौन है, यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट से बार बार सवाल पूछे जाते हैं, वो कहाँ पर है साइट, ये भी देखने वाले हैं। और प्रमुख जो मुगल कालीन यहाँ पर बुक्स आपको दिख रही हैं, ये सभी कवर करेंगे। कुछ स्पोर्ट के अवार्ड हैं, प्रमुख डिजीज हैं जहाँ से टीसीएस कंपनी सवाल टच करती है। टॉप इंपॉर्टेंट 30 इंडेक्स है, सूचकांक इस वीडियो में इंक्लूड हो जाएंगे। सूचकांक किसने जारी किया, ये सवाल बहुत बार आ चुका है, कौन इंडेक्स जारी किया है, इंडिविजुअल जो भी प्रत्येक इंडेक्स है वो बात करेंगे। भारत के उसमें क्या रैंक है, प्रथम रैंक किसकी रही है, स्पेशल 2021 और 22 के सभी इंडेक्स कवर रहेंगे। इसके अतिरिक्त जो रबी और खरीबी की फसल है, साइंस में विटामिन सी इंपॉर्टेंट जो केमिकल नाम हो गया विटामिन सी, और उनके स्रोत क्या हैं, कौन सी डिजीज़ हो जाती हैं, उनकी खोज वगैरह कब हुई है, और इतिहास के कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं जहां से बार बार सवाल टीचर्स पूछती हैं। तो वीडियो के अंत तक आपको बने रहना। और लास्ट में मोस्ट इंपॉर्टेंट और भी कुछ टॉपिक हैं बिल्कुल चुनिंदे, जो आपके एग्जाम में तैयारी को नेक्स्ट लेवल तक ले जाते हैं, रिवाइज कर देंगे तो और आसान हो जाएगा। आगे बढ़े उससे पहले मैं आपको बता दूं, जो न्यू कैंडिडेट हैं या फिर पहले भी टेस्ट सीरीज ले रखी है, टेस्ट बुक से रिन्यू भी कराना चाहते हैं तो टीटीजे के कूपन कोड यूज़ करते हुए फ्लैश सेल का फ़ायदा उठा सकते हो। टेस्ट बुक से मॉक टेस्ट देने से आपका कॉन्फिडेंस बढ़ता है, टाइम मैनेजमेंट बेहतर हो पाता है। सीजीएल जैसे एग्जाम में टाइम मैनेजमेंट बहुत ज़्यादा मैटर करता है। तो टेस्ट बुक का फ़ायदा क्या है, एक पास में सभी एग्जाम्स के मॉक टेस्ट मिल जाते हैं। एक बार पास ले लो, 640 प्लस एग्जाम्स के जो लेटेस्ट पैटर्न अभी एसएससी के जितने भी आ गए हैं, विशेषकर एमटीएस की बात करूँ तो इसमें जीके प्लस इंग्लिश का रोल रहने वाला है। तो ये सभी पैटर्न को ध्यान में रखते हुए मॉक यहाँ पर इंक्लूड किए गए हैं सीजीएल के, सीएचएसएल के, एमटीएस के। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, चेकआउट कीजिएगा। एक ही पास में सभी एग्जाम्स के मॉक टेस्ट यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। एग्जाम पैटर्न, डैशबोर्ड और इंटरफेस पर आधारित है। और बेहतरीन डील के लिए टीटीजी के कूपन कोड यूज़ कर लेना, आपको 24 आवर के लिए डील है, लाभ उठा सकते हो। धन्यवाद। तो फिलहाल जिनका एग्जाम होना है वो इन इंपॉर्टेंट टॉपिक का लाभ उठाइएगा। आर्टिकल क्षेत्र की बात करूं, भारत का महान्यायवादी, जिन्हें आप इंग्लिश में अटॉर्नी जनरल बोलते हो, वर्तमान में कौन है भारत के महान्यायवादी, आपको याद होना चाहिए, जनरल आर वेंकटरमनी। कौन? जनरल आर वेंकटरमनी वर्तमान भारत के अटॉर्नी जनरल या फिर महान्यायवादी हैं। राष्ट्रपति सुप्रीम कोर्ट का न्यायाधीश नियुक्त होने के लिए अर्हित किसी व्यक्ति को भारत का महान्यायवादी नियुक्त कर सकते हैं, जो सुप्रीम कोर्ट का न्यायाधीश होने की योग्यता रखता हो उनको। आपको पूछ रहे सीएजी आर्टिकल, सीएजी का आर्टिकल ये था महान्यायवादी का आर्टिकल क्षेत्र, महान्यायवादी का पूछे तो आप कहेंगे क्षेत्र है। कंट्रोलर और ऑडिटर जनरल जो कि गिरीश चंद्र मुर्मू है, वो आर्टिकल कौन सा? आर्टिकल 148 है, सीएजी का क्षेत्र है महान्यायवादी का, ये ध्यान रखना। आपको पूछ ले योजना आयोग है उसकी स्थापना कब हुई है, किस आर्टिकल के तहत हुई, तो योजना आयोग की स्थापना 15 मार्च 1950 को संविधान के आर्टिकल उनतालीस के तहत की गई है और जिसका विलय कर दिया गया नीति आयोग में 13 अगस्त 2014 को। और नीति आयोग पूछ ले तो इसकी स्थापना 1 जनवरी 2015 को की गई। अब नीति आयोग में विशेषकर करंट अफेयर्स का जब सवाल बनता है तो आपको वाइस चेयरमैन और सीईओ से पूछे जाते हैं, ये लेटेस्ट है। अध्यक्ष आपको पता है प्रधानमंत्री जो होते हैं वो नीति आयोग के अध्यक्ष होते हैं। स्थापना याद रखना 1 जनवरी 2015 को है। तो सुमन बेरी वर्तमान में उपाध्यक्ष है। वाइस चेयरमैन नीति आयोग के कौन है? सुमन बेरी। और चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर आपको पूछ ले तो आप कहेंगे बी वी आर सुब्रमण्यम है। तो CEO B V R Subrahmanyam, vice chairman Suman Bery, ये याद रखना है नीति आयोग के केस में। बात करूं वित्त आयोग की, तो वित्त आयोग आर्टिकल 280 सभी को पता होगा। स्थापना हुई है 22 नवंबर उन्नीस सौ इक्यावन को। वित्त आयोग अनुच्छेद 280 22 नवंबर उन्नीस सौ इक्यावन को इसकी स्थापना हुई है। राष्ट्रपति के द्वारा प्रत्येक पाँच वर्ष में वर्ष की समाप्ति पर वित्त आयोग का गठन होगा, वो राष्ट्रपति के द्वारा किया जाएगा, जिसमें एक अध्यक्ष और चार अन्य सदस्य। वित्त आयोग में आपको मेंबर पूछ लें, अध्यक्ष प्लस चार अदर मेंबर। वर्तमान में वित्त आयोग के अध्यक्ष है एन के सिंह, ध्यान रखना। सचिव है अरविंद मेहता। नेक्स्ट यहाँ पर इंपॉर्टेंट फैक्ट बनता है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, निर्वाचन आयोग, भारत का चुनाव आयोग है, वो कौन से आर्टिकल के तहत आता है? वेरी इजी और आने की संभावना बहुत ज़्यादा है ये वाले सवाल का। आर्टिकल 324 है दोस्तों, चुनाव आयोग, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, जिसकी स्थापना 25 जनवरी 1950 को आपको पूछ लें। राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है तो आप कहेंगे 25 जनवरी को मनाया जाता है। कब? 25 जनवरी, क्योंकि 1950 को उसी दिन इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की स्थापना हुई है। आर्टिकल 324 में इसका वर्णन आपको मिल जाएगा। आयोग में एक मुख्य चुनाव आयुक्त होता है और दो चुनाव आयुक्त है। यहाँ पर एक शब्द ऐड है मुख्य चुनाव आयुक्त। वर्तमान में मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन है? तो राजीव कुमार है। और बाकी दो चुनाव आयुक्त में एक है अनूप चंद्र पांडे और एक है दोस्तों अरुण गोयल। ये दो चुनाव आयुक्त और एक मुख्य चीफ इलेक्शन कमिश्नर है राजीव कुमार। अगर यहाँ पर इंपॉर्टेंट बात करूँ राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग, जनजाति आयोग और नेशनल कमीशन फॉर वीमेन का देख लेते हैं। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अनुसूचित जाति आयोग एससी का, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग आर्टिकल 338 है। वर्तमान में अध्यक्ष विजय सांपला। और अनुसूचित जनजाति आयोग एसटी की बात करें तो 338 क में रखा गया है, जनजाति 338 क और जाति है 338।
आपको पता होगा पहला ये एक ही नाम था, उसको दो अलग अलग किया गया, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति और जनजाति आयोग दो अलग भाग में विभाजित हुआ। पहले दोनों एक साथ थे, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति जनजाति आयोग, अभी दोनों अलग अलग आयोग हैं। वो कब हुआ है? एट्टी नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट 2003 में ये अलग किए गए, ध्यान रखना एट्टी नाइन्थ में। आपको पूछ लें नेशनल कमीशन फॉर वुमन, राष्ट्रीय महिला आयोग है, इसकी स्थापना कब हुई है? तो आप कहेंगे उन्नीस सौ बानवे में की गई है। अध्यक्ष रेखा शर्मा है, प्रथम अध्यक्ष जयंती पटनायक थी नेशनल कमीशन फॉर विमेन की। ध्यान रखना नेशनल कमीशन फॉर विमेन उन्नीस सौ बानवे, प्रथम अध्यक्ष जयंती पटनायक, वर्तमान में रेखा शर्मा। राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग, इसकी स्थापना 17 मई उन्नीस सौ तिरानवे को संसद के द्वारा उन्नीस सौ बानवे के राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग एक्ट के तहत है। वो राष्ट्रीय अल्पसंख्यक जो माइनॉरिटी आयोग है उसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे में उन्नीस सौ बानवे के एक्ट के तहत हुई है। प्रथम अध्यक्ष न्यायमूर्ति मोहम्मद सरदार अली खान थे, राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के सरदार अली खान, ध्यान रखना। वर्तमान में है दोस्तों इकबाल सिंह लालपुरा। अब बात करें यूपीएससी की, संघ लोक सेवा आयोग है, याद रखिएगा स्थापना यूपीएससी की स्थापना 1926 में हुई। कब? 1 अक्टूबर 1926 को। और आर्टिकल पूछ ले आपको यूपीएससी का तो अनुच्छेद भाग आपको 14 के अंतर्गत 315 से 323 तक आर्टिकल है ना, वो इसी आयोग से संबंधित है। वर्तमान में अध्यक्ष यूपीएससी के वो मनोज सोनी है। कौन? मनोज सोनी, आर्टिकल 315 से 323। ये प्रमुख अनुच्छेद है जहां से बार बार टीसीएस सवाल रिपीट करती है, विशेषकर एसएससी के एग्जाम्स में। अभी सीजीएल का जिनका टीयर टू का एग्जाम होना है, यहाँ से आने वाले शिफ्ट में आपको एक सवाल जरूर देखने को मिलेगा, ये नोट कीजिएगा। अब नेक्स्ट यहाँ पर आपके सामने कुछ समिति के बारे में बात करेंगे, जैसे लोक लेखा समिति, और इन समिति में सदस्यों की संख्या विशेषकर आपको पता होना चाहिए जहाँ से सवाल पूछा जाता है। लोक लेखा समिति भारत सरकार के खर्चों की लेखा परीक्षा करने वाली समिति, इसका गठन याद रखिएगा। लोक लेखा समिति, इसका गठन भारत सरकार अधिनियम 1919 के अंतर्गत पहली बार 1921 को हुआ है। प्रथम ये समिति थी जिसका गठन हुआ है लोक लेखा समिति। उसके बाद प्राकलन समिति है, उसके बाद सरकारी उपक्रम संबंधी समिति, ये तीन प्रमुख समिति हैं। इनमें सदस्यों की संख्या कितनी है और इसकी स्थापना कब हुई है, ये विशेषकर याद रखिएगा। जैसे प्राकलन समिति में सभी सदस्य होते हैं लोकसभा के, होते कितने हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। प्राकलन समिति में तीस सदस्य होते हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट लोकसभा के रहेंगे प्राकलन में। और लोक लेखा समिति में दोनों होते हैं, बाईस सदस्य होते हैं, लोक लेखा और सरकारी उपक्रम, इन दोनों में बाईस बाईस सदस्य होते हैं। बाईस में से आपके पंद्रह लोकसभा के होंगे और सात होंगे राज्यसभा के। पंद्रह प्लस सात आप पूछ ले लोक लेखा समिति आप कहेंगे बाईस सदस्य, सरकारी उपक्रम समिति आप कहेंगे बाईस समिति सदस्य, पंद्रह प्लस सात है, एक वर्ष का कार्यकाल है और इसमें लोकसभा राज्यसभा दोनों है तो दोनों सदनों का निर्वाचित है। और बाकी आप प्राकलन देखा तो तीस सदस्य होते हैं केवल लोकसभा के जो प्राकलन है। पहली समिति लोकलेखा समिति है उन्नीस सौ इक्कीस में जिसमें बाईस सदस्य होते हैं, तो उन्नीस सौ इक्कीस लोकलेखा समिति। प्राकलन समिति है दस अप्रैल उन्नीस सौ को प्राकलनों की जांच के लिए गठित की गई है। वित्त मंत्री उस समय जॉन मथाई की सिफारिश पर इसका गठन किया गया, जिसमें तीस सदस्य हैं केवल लोकसभा की प्राकलन में। सरकारी उपक्रम संबंधी समिति का गठन कृष्णा मेनन समिति की सिफारिश पर, जैसे जॉन मथाई की सिफारिश पर आपकी प्राकलन हुआ है, सरकारी उपक्रम की संबंधी समिति है ना, उसका कृष्ण मेनन समिति की सिफारिश पर पहली बार गठन उन्नीस सौ चौंसठ में हुआ है। तो ये तीन समिति हैं, अंतिम ये थी आपकी, और इसमें आपकी प्राकलन और बाकी दो समिति उसमें बाईस बाईस है, प्राकलन में तीस है। नेक्स्ट यहाँ पर बात करूँ मैं अन्य कुछ स्थायी समितियों की, ये सभी स्थायी समिति हैं, इनमें आपको ज़्यादातर सवाल पूछा नहीं जाता है, कभी कभार पूछ रहे हैं ना, सदस्य की संख्या पूछ लेते हैं। स्थायी समिति में लगभग पंद्रह सदस्य रहते हैं सभी में। कार्य मंत्रणा पंद्रह, विशेषाधिकार समिति पंद्रह, सभा की बैठकों से सदस्यों की अनुपस्थिति संबंधी समिति पंद्रह सदस्य। ध्यान रखना ये जो समिति है ना, महिलाओं को शक्तियां प्रदान करने की समिति, स्पेशल यहाँ से सवाल पुट कर दिया जाता है कभी कभार। तीस सदस्य रहते हैं, बीस लोकसभा दस राज्यसभा। आपको पूछ ले महिलाओं को शक्तियां प्रदान करने वाली समिति है, तीस सदस्य है। बाकी सभी में आप देखेंगे पंद्रह सौ है। एक आवास समिति इसमें बारह है। और नेक्स्ट यहाँ पर अपन देख लेते हैं बाकी ग्रंथालय समिति नौ सदस्य, ग्रंथ है, ग्रंथ है नौ। संसद सदस्यों के वेतन और भत्तों की समिति पंद्रह सदस्य है, दस पाँच का रेशियो है। और नेक्स्ट यहाँ पर नियम समिति में भी पंद्रह सदस्य हैं। अनुसूचित जाति और जनजाति के कल्याण समिति में तीस सदस्य हैं, बीस लोकसभा दस आपके राज्यसभा। नेक्स्ट यहाँ पर देख लेते हैं जो संविधान निर्माण हुआ है उस समय जो समिति थी उनके अध्यक्ष से कभी कभार सवाल आ जाता है। तो संघीय शक्ति संबंधी समिति या फिर संघीय संविधान समिति के अध्यक्ष थे जवाहरलाल नेहरू। संघीय शक्ति संबंधी समिति जवाहरलाल नेहरू। ड्राफ्टिंग कमेटी प्रारूप समिति के अध्यक्ष भीमराव अंबेडकर हैं, जिन्हें संविधान का प्रधान वास्तुकार निर्माता कहा जाता है। मौलिक अधिकार हो गया, अल्पसंख्यक एवं जनजाति और अपवर्जित क्षेत्र संबंधी सलाहकार समिति है। मौलिक अधिकार का पूछ ले, अल्पसंख्यक का पूछ ले, वल्लभ भाई पटेल थे इनके अध्यक्ष है। अल्पसंख्यकों की उप समिति, ये मैंने वल्लभ भाई पटेल का अल्पसंख्यक की डायरेक्ट समिति थी। उप समिति का पूछे तो एच सी मुखर्जी थे। अल्पसंख्यक उप समिति एस सी मुखर्जी। मौलिक अधिकार संबंधी उप समिति, जैसे मौलिक अधिकार के वल्लभ भाई पटेल, अल्पसंख्यक की वल्लभ भाई पटेल, लेकिन जब इनकी उप समिति की बात आती है ना, मौलिक अधिकार में जे बी कृपलानी और अल्पसंख्यक में एच सी मुखर्जी। राष्ट्रीय ध्वज का पूछ रहे तो राजेंद्र प्रसाद है। प्रक्रिया विषयक है वो भी राजेंद्र प्रसाद, संचालन समिति भी राजेंद्र प्रसाद थी। अन्य राजेंद्र प्रसाद में आपके वित्त में भी राजेंद्र प्रसाद थे। बाकी प्रत्यय पत्र है उसमें राधे कृष्ण स्वामी अय्यर थे। आवास है बी पट्टाभी सीतारमैया, कार्य संचालन है के एम मुंशी। नेक्स्ट यहाँ पर इंपॉर्टेंट टॉपिक है यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। तो total 40 UNESCO world heritage site है, बत्तीस प्लस सात प्लस एक, बत्तीस आपके सांस्कृतिक है, सात यहाँ पर नेचुरल है, एक आपकी मिक्स्ड है। अब सांस्कृतिक में जो बत्तीस यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, इसमें दो सवाल पूछे जाते हैं विशेषकर। एक तो ये कब यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में ऐड की गई है, सेकंड पूछा जाता है ये है कहाँ पर साइट है। तो दोनों को साथ में लेकर चलेंगे। जैसे धोलावीरा की बात करें, पुरातात्विक स्थल भी है धोलावीरा, ये गुजरात में है और 2021 में ऐड हुआ है। जो विशेषकर लेटेस्ट ऐड हुए हैं ना, वो तो ध्यान रखना ही रखना है। एक तो काकतीय रुद्रेश्वर जो रामपा टेम्पल है तेलंगाना में, ध्यान रखना, काकतीय रुद्रेश्वर जिसे रामपा टेम्पल बोलते हैं तेलंगाना में, ये भी दो में इंक्लूड हुआ है और धोलावीरा भी गुजरात में 2021 में इंक्लूड हुई है। अन्य आप देखेंगे ले कार्बुजियर काफ़ी बार पूछा जाता है, ले कार्बुजियर है चंडीगढ़ में, कहाँ पर? चंडीगढ़ में 2016 में यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया। और आर्ट डेको है, आर्ट डेको जो मुंबई में है, मुंबई महाराष्ट्र में 2018 में शामिल हुआ है। हिस्टोरिक सिटी ऑफ अहमदाबाद को जो गुजरात में है 2017 में शामिल की गई है अहमदाबाद को, ध्यान रखना अहमदाबाद को 17 में, ले कार्बुशियर को 16 में जो चंडीगढ़ में है, मुंबई को 18 में है। बाकी रामपा टेम्पल है 21 में शामिल किया गया तेलंगाना में, धोलावीरा गुजरात है वो भी 21 में। जयपुर को किया गया है 2020 में। आर्कियोलॉजिकल साइट ऑफ नालंदा महाविद्यालय है बिहार में, ध्यान रखना 2016 में शामिल है। रानी की वाव है, रानी की वाव कौन से रुपए के नोट पे आपको मिल जाएगी कमेंट सेक्शन में बताना ताकि पता चले कितने कैंडिडेट कंटिन्यू वीडियो देख रहे हैं। अब रानी की वाव गुजरात में है, 2014 में इंक्लूड हुई है। हिल फोर्ट्स ऑफ राजस्थान ये 2013 में इंक्लूड हुआ है। जंतर मंतर राजस्थान 2010 में। रेड फोर्ट लाल किला 2007 में जो दिल्ली में है, ध्यान रखना कहाँ पर है ये सभी। नेक्स्ट यहाँ पर चंपानेर पावागढ़ आर्कियोलॉजिकल पार्क कहाँ पर है? पावागढ़ गुजरात में 2004 में ऐड हुआ है। छत्रपति शिवाजी टर्मिनस महाराष्ट्र में, ये भी 2004 में। Rock shelter of Bhimbetka, Bhimbetka के जो चट्टान है, रॉक शेल्टर है, वो कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में है और 2003 में शामिल हुआ है। भीमबेटका की चट्टानें 2003 में मध्य प्रदेश में। महाबोधि टेम्पल कॉम्प्लेक्स जो बोध गया में है, महाबोधि टेम्पल कॉम्प्लेक्स बोध गया बिहार में 2002 में ऐड हुए हैं। Mountain railway of India Tamil Nadu में 1999 में, ध्यान रखना माउंटेन रेलवे 1999 तमिलनाडु। हुमायूं की जो टॉम्ब है, मकबरा है, वो दिल्ली में है, उन्नीस सौ तिरानवे में इंक्लूड है। कुतुब मीनार है और उनके मोनूमेंट है, ये भी दिल्ली में है, उन्नीस सौ तिरानवे में शामिल किए गए हैं। सांची का जो स्तूप है, बुद्ध स्तूप है मध्य प्रदेश में, ध्यान रखना 1900 सांची का स्तूप को भी उन्नीस सौ नवासी में शामिल है। एलिफेंटा की गुफाएं, घारापुरी आइलैंड एलिफेंटा की गुफाएं हैं महाराष्ट्र में उन्नीस सौ सत्तासी में ऐड की गई है। ग्रेट लिविंग चोला टेम्पल ध्यान रखना तमिलनाडु में, चोल मंदिर है तमिलनाडु में और उन्नीस सौ सत्तासी में इंक्लूडेड है। नेक्स्ट यहाँ पर बात करें अपन पट्टदकल कर्नाटक में है, group of monument at Pattadakal, तो पट्टदकल कर्नाटक में उन्नीस सौ सत्तासी में इंक्लूड है। और चर्च और कॉन्वेंट्स ऑफ गोवा उन्नीस सौ छियासी में, फतेहपुर सीकरी उत्तर प्रदेश उन्नीस सौ छियासी, group of monument at Hampi, Hampi के ग्रुप ऑफ मोनूमेंट कर्नाटक में है उन्नीस सौ छियासी में। खजुराहो ग्रुप ऑफ मोनूमेंट्स कहाँ पर है? खजुराहो के मंदिर है, ये मध्य प्रदेश में मिलेंगे, ये भी उन्नीस सौ छियासी में इंक्लूड है। और बाकी महाबलीपुरम के जो मोनूमेंट है, महाबलीपुरम कहाँ पर है? आप कहेंगे तमिलनाडु में, कहाँ पर? तमिलनाडु में है, दो उन्नीस सौ चौरासी में इंक्लूड है महाबलीपुरम। सूर्य मंदिर कोणार्क उड़ीसा में उन्नीस सौ चौरासी, ये ध्यान रखना, विशेषकर तिरासी और चौरासी वाले हैं ना, इसको थोड़ा और एम्फेसाइज करना, क्यों क्योंकि यहाँ पर कूट देकर पूछ लेते हैं या फिर इस प्रकार पूछेंगे निम्नलिखित में से यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है कौन सा सही सम्मिलित नहीं है जब उनको शामिल किया गया, वर्ष दे दिए जाएंगे, या फिर उन्नीस सौ तिरासी में पूछ ले कौन सा यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट शामिल नहीं है, तो उन्नीस सौ तिरासी में ये चार साइट विशेषकर याद रखिएगा, ताजमहल उत्तर प्रदेश, उन्नीस सौ तिरासी में किया गया। एलोवेरा केव महाराष्ट्र उन्नीस सौ तिरासी। अजंता की गुफाएं भी औरंगाबाद महाराष्ट्र उन्नीस सौ तिरासी। आगरा फोर्ट उन्नीस सौ तिरासी। ये चार उन्नीस सौ तिरासी में कौन कौन से? ताजमहल, एलोरा, अजंता, आगरा फोर्ट। ध्यान रखना, एलोरा, अजंता, ताजमहल और आगरा फोर्ट उन्नीस सौ तिरासी। और सूर्य मंदिर है चौरासी, सन चौरासी, ठीक है। और महाबलीपुरम के मंदिर है ये भी चौरासी में है। और आपको पूछ लें तो बाकी छियासी में है, खजुराहो और हम्पी के छियासी में। नेक्स्ट यहाँ पर बात कर लेते हैं, छियासी में भी काफ़ी है। प्राकृतिक, अब यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में प्राकृतिक साइट भी रहती है, तो प्राकृतिक साइट में नेचुरल साइट में सात नेचुरल साइट है, एक नज़र में देख लीजिएगा। काजीरंगा नेशनल पार्क असम में है, प्राकृतिक में विशेषकर पार्क रहेंगे, उन्नीस सौ पचासी में इंक्लूड किया गया है। केवलादेव घना पक्षी विहारण्य राजस्थान में उन्नीस सौ पचासी में, केवलादेव घना पक्षी विहारण्य उन्नीस सौ पचासी Rajasthan. Manas wild life sanctuary उन्नीस सौ पचासी असम में है मानस, ठीक है। Nanda Devi national park and valley of flower Uttarakhand उन्नीस सौ अट्ठासी। सुंदरवन नेशनल पार्क उन्नीस सौ सत्तासी जो पश्चिम बंगाल में सुंदरवन, ध्यान रखना। पश्चिमी घाट है महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, तमिलनाडु, केरला में दो हज़ार बारह में। ग्रेट हिमालय नेशनल पार्क से हिमाचल प्रदेश में दो हज़ार चौदह में, ये ध्यान रखना दो हज़ार चौदह में है, लेटेस्ट है ग्रेट हिमालय नेशनल पार्क दो हज़ार चौदह में। बाकी आप देखेंगे उन्नीस सौ पचासी में है काजीरंगा, केवलादेव, मानस है। और नेक्स्ट यहाँ पर मूव करते हैं अपन, एक मिक्स साइट है जो कंचनजंगा नेशनल पार्क से वो सिक्किम में है, दो हज़ार सोलह में इंक्लूड है। अब यहाँ पर कुछ प्रमुख पुस्तकें हैं जो मुगल काल की, विशेषकर यहाँ से टीचर्स ने काफ़ी सवाल पूछे हैं, तो ये सभी देख लेते हैं। जैसे तुजक के बाबरी, बाबर के द्वारा लिखित है। अकबरनामा है अबुल फजल के द्वारा, अकबरनामा आईने अकबरी है, अकबरनामा का ही भाग, वो भी अबुल फजल के द्वारा। तुजुक ए जहांगीर मोहम्मद खान के द्वारा, आलमगीर नामा मुंशी मिराज मोहम्मद काजिन के द्वारा, हुमायूं नामा गुलबदन बेगम के द्वारा हुमायूं नामा, बादशाह नामा, ध्यान रखना बहादुर नामा या फिर इन्हें पादशाह नामा भी कहा जाता है, शाहजहाँ पर आधारित ये पुस्तक है, अब्दुल हामिद लाहौरी के द्वारा लिखित है। किसके द्वारा? अब्दुल हामिद लाहौरी के द्वारा। बादशाह नामा, पादशाह नामा काफ़ी बार पूछा जाता है। शाहजहाँ पर आधारित ये पुस्तक ध्यान रखना, किस पर, इस पर, किस, इस पुस्तक में किस शासक के बारे में उल्लेख है? शाहजहाँ के बारे में। और बाकी यहाँ पर हुमायूं नामा ध्यान रखना गुलबदन बेगम की पुस्तक है। शाहजहाँनामा, एक शाहजनामा इनायत खान की भी है। तहकीक ए हिंद अल बिरूनी की पुस्तक है तहकीक ए हिंद। तारीख ए फिरोज शाह जियाउद्दीन बरनी की है। फतवा ए जहांदरी, तारीख ए फिरोज शाह, ये दोनों ही जियाउद्दीन बरनी की है। खमास है अमीर खुसरो की। शाहनामा फिरदौसी की है शाहनामा। तबकात ए नासिरी है, ये है मिनहाजुद्दीन सिराज की है, तबकात ए नासिरी मिनहाजुद्दीन सिराज की। किताब उल हिंद काफ़ी बार टीचर्स ने पूछा है, अल बरूनी की पुस्तक है किताब उल हिंद। अमीर खुसरो की पुस्तकों में किरान उस सादैन है, मिफ्ता उल फुतू है, खजाइत उल फुतू है, आशिका नूह सीपिया, ये सभी अमीर खुसरो की हैं। अब देख लेते हैं 2022 में राष्ट्रीय खेल पुरस्कार जो दिए गए हैं, ये सभी खेल पुरस्कार हैं, अलग अलग कैटेगरी में किनको मिले हैं, कितने प्लेयर को दिए गए हैं, ये सभी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। जैसे बात करूं मेजर ध्यानचंद खेल पुरस्कार जो सर्वोच्च खेल पुरस्कार है, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार है, नाम चेंज किया गया है, पहले आपके राजीव गांधी था, अभी मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2022 में केवल एक प्लेयर शरत कमल अचंद को मिला। शरत कमल अचंद को टेबल टेनिस के ये प्लेयर हैं। अब बात करूं अर्जुन पुरस्कार 2022 तो पूछ ले कितने खिलाड़ियों को मिला है अर्जुन पुरस्कार 2022, 25 प्लेयर को दिया गया है। अब 25 प्लेयर में किनको किनको मिला है पूछ ले, निम्नलिखित में से किनको नहीं मिला है, तो एक बार की इस पर नज़र डालेगा, एक बार pdf में देखिएगा, थोड़ा दिमाग में फिट हो जाएगा। अब सीमा पूनिया को मिला है एथलेटिक्स में, ठीक है, अल्दोज पोल को एथलेटिक्स में, अविनाश मुकुंद सेबल को एथलेटिक्स में, लक्ष्य सेन को बैडमिंटन में, ये सभी Arjun awardee. Pranay H S badminton में, ठीक है, अमित को बॉक्सिंग में, सुश्री निखत जरीन को बॉक्सिंग, भक्ति प्रदीप कुलकर्णी जिनको भी 2022 में अवार्ड मिला है, एक इन पर अलग से सवाल बनता है, जैसे आपको पूछ लें आर प्रागनंदगा ये किस स्पोर्ट से बिलोंग करते हैं, तो जिनको अवार्ड मिला है ना उनका संबंधित स्पोर्ट जरूर याद रखना, ठीक है। सुश्री भक्ति प्रदीप कुलकर्णी आप कहेंगे शतरंज की है। आपको पूछ लें आर प्रागनंदा ये भी चेस के अच्छे खिलाड़ी हैं। सुश्री दीप ग्रेस एका हॉकी की, सुशीला देवी जुडो की, ध्यान रखना सुशीला देवी जुडो की है। साक्षी कुमारी है, साक्षी कुमारी कबड्डी की है, जिनको अर्जुन अवार्ड मिला साक्षी कुमारी राजस्थान से। सुश्री नैन मोनी सेकिया लॉन बाउल की प्लेयर है, ठीक है, ये ध्यान रखना, लॉन बॉल एक अलग टाइप से स्पोर्ट देख रहा है, नैन मोनी सेकिया इनकी प्लेयर है। सागर कैलाश ओवलकर मलखम के, ध्यान रखना ये सागर कैलाश मलखम के हैं। और इलावेनिल वलारिवान शूटिंग के, ओम प्रकाश मिठारवाल ये भी शूटिंग के हैं, ओम प्रकाश मिठारवाल। सुश्री श्रीजा अकुला टेबल टेनिस की, विकास ठाकुर वेट लिफ्टिंग, अंशु कुश्ती, सरिता कुश्ती, ये सभी रेसलिंग के हैं। परवीन वुशु, ध्यान रखना श्री परवीन है, Parveen wushu. Mansi Girishchandra Joshi para badminton, Tarun Dhillon para badminton, Swapnil Sanjay Patil para तैराकी और जर्लिन अनिका ये बघीर बैडमिंटन, ये सभी आपने देखे 25 अर्जुन अवार्ड 2022। नेक्स्ट यहाँ पर द्रोणाचार्य अवार्ड दो श्रेणी में मिलते हैं। नियमित श्रेणी में जो द्रोणाचार्य अवार्ड है वो पाँच चार जनों को मिला है और लाइफ टाइम श्रेणी में तीन जनों को, तो सात जनों को द्रोणाचार्य अवार्ड है जो कोचेज को दिया जाता है। नियमित श्रेणी में कौन से स्पोर्ट्स से ये बिलोंग करते हैं, जैसे जीवन जोत सिंह तेजा तीरंदाजी, मोहम्मद अली कमर बॉक्सिंग, सुमा सिद्धार्थ थरूर पारा शूटिंग, सुजीत मान कुश्ती, ये पैरा शूटिंग है, ठीक है।
नेक्स्ट यहाँ पर जो लाइफ टाइम कैटेगरी में दिए गए हैं, दिनेश जवाहर लाड को क्रिकेट, बिमल प्रफुल्ल घोष को फुटबॉल, राज सिंह को कुश्ती, ये लाइफ टाइम में द्रोणाचार्य। नेक्स्ट यहाँ पर बात करें लाइफ टाइम अचीवमेंट के लिए ध्यानचंद पुरस्कार है। ध्यानचंद पुरस्कार अश्विनी अकुंजी सी एथलेटिक्स में दिया गया है। धर्मवीर सिंह हॉकी, बिस्सी सुरेश कबड्डी, नीर बहादुर गुरुंग पैरा एथलेटिक्स है, ये ध्यानचंद अवार्ड मिले हैं। अब राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार है, ये कुछ अलग कैटेगरी रह जाती है। और मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी है, यहाँ से विशेषकर सवाल पूछ लिए जाते हैं क्योंकि एक एक लाइन के सवाल बनते हैं। राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार की बात करें तो नवोदित और युवा प्रतिभा की पहचान और पोषण के लिए जो ये अवार्ड मिला है वो Trans Stadia enterprises private limited company है, उन्हें नवोदित और युवा प्रतिभा की पहचान के लिए ट्रांस स्टेडिया को दिया गया है। बात करूं कॉर्पोरेट सामाजिक उत्तरदायित्व के माध्यम से खेलों को प्रोत्साहन है, कलिंग औद्योगिक प्रौद्योगिकी संस्थान कॉर्पोरेट सामाजिक उत्तरदायित्व के माध्यम से खेलों को प्रोत्साहन, कलिंग को कॉर्पोरेट कलिंग। विकास के लिए खेल Ladakh ski and snowboard association, विकास के लिए खेल Ladakh ski and snowboard association. अब माका जो मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी है, माका दिया गया है गुरु नानक देव विश्वविद्यालय को, जो अमृतसर का है, गुरु नानक देव विश्वविद्यालय माका 2022। नेक्स्ट बात करें प्रमुख रोग और कारण। अब रोग से भी टीसीएस हैं, ऊपरी ऊपरी तौर पर सवाल पूछ लेती है, थोड़ा ब्रीफली देख लेते हैं, आपके लिए इंपॉर्टेंट है, बाकी आप में डिटेल में पता ही होगा। अब विशेषकर रोग में जीवाणु जनित रोग है, विषाणु जनित रोग है, प्रोटोजोआ से जो रोग हो जाते हैं, जल जनित या फिर दूषित भोजन से रोग हो जाते हैं, प्रोटीन की कमी से जो रोग हो जाते हैं, विटामिन के जो रोग हो गए, ये सभी थोड़े कवर करने वाले हैं। अब जीवाणु जनित रोग में ट्रिक क्या है, इजी ट्रिक है, टीवी के प्लग में टीटी की टाई एकदम से कुछ काली हो गई। अब टीवी के प्लग में मतलब टीबी रोग हो गया, ठीक है। टीटी यानी टिटनेस है, वो भी आपके बैक्टीरिया से होने वाला रोग है। और टाई यानी टाइफाइड है, विडाल टेस्ट रहता है इसके परीक्षण के लिए। एकदम यानी एंथ्रेक्स ध्यान रखना, ये जीवाणु जनित है। एकदम क यानी कुष्ठ रोग और काली खांसी है जो पर्टुसिस है, हेजा है, ठीक है, जो विब्रियो कोलेरी बैक्टीरिया से होता है। तो TB, plague, tetanus, typhoid, anthrax, कुष्ठ रोग, काली खांसी, हैजा है, ये सभी जीवाणु जनित रोग हैं। और वायरस से होने वाले रोग में एक ट्रिक है, आप पता होगा, रेखा हमें हिट करके पोइचे छोड़ गई, हिट करके पोइचे छोड़ गई, ठीक है। तो यहाँ से आपके जो डिजीज बनते हैं जैसे रेखा यानी रेबीज, खसरा यानी मम्स, मीजल हो गई, और इसके वाला यहाँ पर हेपेटाइटिस से हमें हिट करके पोइच यानी पोलियो हो गया, ए यानी इन्फ्लुएंजा, ये सभी डिजीज़ है वायरस की। अब विशेषकर आरएनए में काफ़ी बार पूछा जाता है, सॉरी एड्स में पूछा जाता है, जो एड्स किस प्रकार, इसकी फुल फॉर्म तो आपको पता ही होगा, एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम है, एचआईवी वायरस के कारण हो जाती है। और जो एक रेट्रो वायरस है, एचआईवी है, रेट्रो वायरस है, और एसएसआरएनए है, सिंगल स्टैंडर्ड S S R N A, और रिवर्स ट्रांसक्रिप्टोज के द्वारा ये C D N A copy D N A में कन्वर्ट हो जाता है। एड्स, विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है? तो आप कहेंगे एक दिसंबर को मनाया जाता है। एड्स के टेस्ट के लिए जो रहता है उसका नाम है एलिसा। अब एक बार एग्जाम में सवाल पूछ लिया था, एलिसा की फुल फॉर्म पूछ ली थी, विकल्प में एलिसा नहीं था, उसकी फुल फॉर्म थी। निम्नलिखित में से कौन सा एड्स का टेस्ट है, तो फुल फॉर्म है ये एलिसा की, enzyme linked immunosorbent assay. AIDS test के लिए वेस्टर्न ब्लॉट टेस्ट है, ये एंटीजन टेस्ट रहता है, ठीक है। एंटीजन पूछ ले तो वेस्टर्न ब्लॉट टेस्ट है, और एंटीबॉडी का पता लगाता है एलिसा टेस्ट है। और एक वैक्सीन है, अफ्रीकन वैक्सीन थी, आजमाई गई थी पहली बार। आपको पूछ ले अवलोक वैक्सीन किसके लिए रहती है, तो अवलोक है ये एड्स की वैक्सीन थी, पहली वैक्सीन। अब सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिसीज है जो कि प्रमुख रूप से आपको पूछ जाता है कि निम्नलिखित में से कौन सा एसटीडी नहीं है, तो सिफिलिस, गोनेरिया, एड्स, श्वेत प्रदर, ये सभी एसटीडी हैं। अब पूछ ले गंदे जल एवं भोजन जनित रोग कौन से है, तो पोलियो, पीलिया, हैजा, टाइफाइड है। आनुवंशिक रोग आपको पूछा जाता है तो आप कहेंगे हीमोफीलिया, कलर ब्लाइंडनेस, थैलेसीमिया, ये सभी जेनेटिक्स हैं, आनुवंशिक रोग हैं। ये पूछ ले कवक जनित रोग कौन से हैं, तो खुजली, एथलीट फुट, गंजापन, एस्परजिलोसिस है, ये कवक जनित है, यानी फंगस से रोग हो जाते हैं। जो ट्रिक पता होगा, गंजा दामाद खाए फ्रूट, गंजा यानी गंजापन है, और फिर दामाद यानी दमा रोग भी कवक जनित है, ठीक है। और खाए फ्रूट यानी खुजली, एन एथलीट फुट है। अब नेक्स्ट यहाँ पर ऑटो इम्यून डिजीज़ का ध्यान रखना है, ये भी पूछा जाता है, जैसे सोराइसिस डिजीज़ है, ये एक ऑटो इम्यून है। ऑटो इम्यून का मतलब है शरीर की जो रोग प्रतिरोधक सेल्स रहती है ना, विशेषकर डब्ल्यूबीसी, वो खुद ही अपनी कोशिकाओं हैं, अपनी कोशिकाओं को मारना स्टार्ट कर देती है, अटैक करना, उस केस में ऑटो इम्यून डिजीज़ हो जाती है। अब प्रोटीन की कमी से जो रोग होता है वो ध्यान रखना, दो रोग आपने नाम सुना होगा, क्वाशियोरकर और एक मरसमस। दोनों में अंतर क्या है? क्वाशियोरकर में मुख्य रूप से प्रोटीन की कमी रहेगी, कार्बोहाइड्रेट की कमी नहीं रहती है। तो क्वाशियोरकर वाला जो डिजीज से पीड़ित है, प्रोटीन की कमी से ऐसा ज़रूर नहीं है कि वो एकदम दुबला दिखे, प्रोटीन की कमी से हो सकता है पेट काफ़ी फूला हुआ भी दिख सकता है। और मरसमस में क्या होगा, प्रोटीन के अतिरिक्त कार्बोहाइड्रेट की भी कमी होगी, एनर्जी की कमी रहेगी, फैट की कमी रहेगी, एकदम बिल्कुल कमज़ोर कुपोषित दिखेगा आपको मरसमस में। मैक्रोन्यूट्रिएंट्स हैं वो सभी कमी रहेंगे, वे प्रोटीन की तो होगी ही होगी, साथ ही साथ अदर जितने भी मैक्रोन्यूट्रिएंट्स हैं उनकी भी कमी होगी। प्रोटोजोआ से काला आजार काफ़ी बार टीचर्स ने पूछा है किसके कारण होता है, लिस्मानिया प्रोटोजोआ, नाम इसका लिस्मानिया। बाकी मलेरिया है वो प्लाज्मोडियम के कारण है, और अफ्रीकन निंद्रा रोग है सीसी जो मक्खी के कारण, पायरिया डिजीज है, अमीबीय दस्त है, ये सभी प्रोटोजोआ के हैं। मरकरी के कारण अब कुछ इंपॉर्टेंट, मरकरी, कैडमियम, आर्सेनिक है, नाइट्रेट के कारण, इसकी अधिकता के कारण जो रोग हो जाते हैं, जैसे मरकरी की अधिकता के कारण मिनामाटा रोग हो जाता है, कैडमियम के कारण ईटा ईटाई है, आर्सेनिक के कारण ब्लैक ऊँट रोग हो जाता है, नाइट्रेट के कारण ब्लू बेबी सिंड्रोम है, वो नाइट्रेट के कारण है। एक सवाल पूछा हुआ टीसीएस के द्वारा, H D C V vaccine है वो किस डिजीज़ के लिए लगाई जाती है, तो रेबीज़ के लिए एच डी सी वी और anti rabies vaccine A R V भी रेबीज़ की है। विडाल टेस्ट किसका है, टाइफाइड का। आपको पूछ रहे हैं टीबी का टेस्ट कौन सा, तो आप कहेंगे मॉन्टेक्स परीक्षण। टीबी का है वो मॉन्टेक्स है, विडाल है वो टाइफाइड का है।
एलिसा, वेस्टर्न ब्लॉट टेस्ट हैं, वो सभी एड्स के हैं। नेक्स्ट यहाँ पर टॉप तीस इंडेक्स देख लेते हैं, सूचकांक देख लेते हैं, विशेषकर 2021-22 से, जहां से सवाल करंट अफेयर्स का आने की बहुत ज़्यादा संभावना है। अब इस टॉप तीस इंडेक्स में शुरुआत करते हैं हेनले पासपोर्ट इंडेक्स के साथ में। सबसे मजबूत जो पासपोर्ट है वो जापान और सिंगापुर का है, प्रथम रैंक पर है सबसे मजबूत पासपोर्ट में जापान सिंगापुर। भारत की रैंक देखिएगा हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2022 में एट्टी सेवन्थ रैंक है, जो आपको ध्यान में रखना है भाई। पासपोर्ट में भारत की रैंक आठ सात पे आ गई है। जारी करता ये है हेनले और पार्टनर्स। नेक्स्ट यहाँ पर बात करूँ ग्लोबल हंगर इंडेक्स है। ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2022 भारत की रैंक है। भुखमरी सूचकांक की बात हो रही है दोस्तों, भुखमरी में भारत की रैंक 107वीं है भाई, 107वीं रैंक काफ़ी नीचे है 121 देश में से भारत। कुल स्कोर भारत का इसमें मात्र 29.1 स्कोर के साथ में ग्लोबल हंगर इंडेक्स में भारत की रैंक 107वीं निकल के आई है। प्रथम रैंक पे कौन है ग्लोबल हंगर इंडेक्स में? बहुत कम भुखमरी कहने का मतलब बेलारूस, चाइना, ब्राज़ील सहित कुल 17 देश है भुखमरी सूचकांक में जो फर्स्ट रैंक पर है। कितने देश हैं? 17 देश भुखमरी सूचकांक में पहले स्थान पर है। भारत भाई पहला नहीं है, एक जीरो सातवें स्थान पर है। अब भूख लगती तो आप क्या करते हो? एक साथ खाना खाते हो, एक साथ खाना खाते हो भाई, एक साथ है, एक जीरो सात ग्लोबल हंगर इंडेक्स में आ जाएगा। जारी करता है वेल्ट हंगर, ये क्या हो गया? तो इसके भुखमरी सूचकांक के जारीकर्ता कौन है? वेल्ट हंगर, हिल्फे और concern world wide. Next index है ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स है, वैश्विक नवाचार सूचकांक 2022 भारत की रैंक है नौ चार कर रहे हो आप, क्या कर रहे हो? चार जीरो कर रहे हो आप, इनोवेशन कर रहे हो, इनोवेशन कर रहे हो फॉर जीरो डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पर। तो भारत का चालीसवां स्थान है ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में। तो आप कहेंगे प्रथम रैंक किसका है? तो वैश्विक नवाचार सूचकांक में फर्स्ट है वो स्विट्जरलैंड है। भारत चालीसवें स्थान पर है। जारी करता विश्व बौद्धिक संपदा वीपो के द्वारा जारी किया जाता है, विश्व बौद्धिक संपदा संगठन, world intellectual property organisation. Bharat की रैंक चालीसवीं। वैश्विक शांति सूचकांक 2021 की बात करें, भारत की रैंक 135वीं है। भारत में बिल्कुल शांति नहीं है, 135वीं रैंक। शांति फैलाओ एक तीन पाँच है, थोड़ा कम किया करो, शांति बढ़ाओ। वैश्विक शांति सूचकांक एक तीन पाँच एक सौ पैंतीस है। प्रथम रैंक आयरलैंड की है, जारी करता आर्थिक और शांति संगठन। नेक्स्ट इंडेक्स है विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक। प्रेस की स्थिति देखिएगा, 180 में से 150वीं रैंक है। किस स्थान पर है हमारी प्रेस मीडिया? प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 150वें स्थान पर है, 150 लगा दी है भाई प्रेस सूचकांक ने 180 में से। नॉर्वे प्रेस सूचकांक में टॉप पर है दोस्तों। जारी करता रिपोर्ट्स विदाउट बॉर्डर्स है, ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों, काफ़ी बार यहाँ से सवाल पूछा गया है। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक कौन जारी करता है? Reports without borders. Norway first rank है, भारत 150वें स्थान पर। नेक्स्ट है खाद्य सुरक्षा सूचकांक। खाद्य सुरक्षा सूचकांक भारत अड़सठवें स्थान पर है। कौन से? सिक्सटी एट्थ पोजीशन पर है। टॉप है आइसलैंड है। खाद्य सुरक्षा अड़सठवें भारत में है, टॉप आइसलैंड है। जारी करता इकोनॉमिक इम्पैक्ट है।
भाई किसका वेट अड़सठ किलोग्राम है कमेंट करके बताना। बाकी खाद्य सुरक्षा है अड़सठवें स्थान पर है, थोड़ा अच्छा खाओ, इस प्रकार थोड़ा करने से रिलेट हो जाती है चीज़ें कि भाई खाद्य सुरक्षा अच्छा अड़सठ किलोग्राम वेट की बात हो रही थी। नेक्स्ट यहाँ पर बात करें लोकतंत्र सूचकांक 2022। लोकतंत्र सूचकांक 2022 में भारत की रैंक है फोर्टी सिक्स। कौन सी? फोर्टी सिक्स है। अब लोकतंत्र डेमोक्रेसी इंडेक्स में टॉप रैंक है नॉर्वे की। जारी करता है इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंस यूनिट है। इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंस यूनिट के द्वारा लोकतंत्र सूचकांक 2022 में भारत की रैंक निकल के आई है फोर्टी सिक्स और फर्स्ट रैंक है नॉर्वे की। चार और छः कितने होते हैं तो आप कहेंगे दस होते हैं, यानी कहीं ना कहीं एक आ रहा है। भारत एक लोकतंत्र देश है। लोकतंत्र सूचकांक में भारत है चार और छः छियालीसवें स्थान पर है, नॉर्वे है टॉप पर, ध्यान रखना। संयुक्त राष्ट्र मानव विकास सूचकांक है। अब ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स है, बहुत बार सवाल आ चुका है, 2021 में ही जारी हुआ इंडेक्स है। कौन जारी करता है? यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम है, यूएनडीपी के द्वारा इस इंडेक्स को जारी किया जाता है। इसमें तीन प्रमुख पैमाने ध्यान रखना। तीन पैमाने में आपकी हेल्थ आएगी, शिक्षा आएगा, रोजगार आएगा। रोजगार में आपके प्रति व्यक्ति आय को इंक्लूड किया जाता है। भारत की रैंक एक सौ बत्तीसवीं है, प्रथम रैंक स्विट्जरलैंड की है, जारी करता है यूएनडीपी। नेक्स्ट यहाँ पर इंडेक्स है भ्रष्टाचार और धारणा सूचकांक 2021 है। भ्रष्टाचार की बात करें एट्टी फिफ्थ रैंक पर इंडिया है। भ्रष्टाचार सूचकांक है पिचासीवें स्थान पर है। प्रथम प्रथम रैंक है भ्रष्टाचार और धारणा सूचकांक में न्यूजीलैंड, फिनलैंड और डेनमार्क। तीन देश है भ्रष्टाचार में, न्यूजीलैंड, फिनलैंड और डेनमार्क। ठीक है, जारी करता ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल है। भ्रष्टाचार है तो वहाँ पर ट्रांसपेरेंसी होना जरूरी है, तो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के द्वारा भ्रष्टाचार और धारणा सूचकांक जारी किया जाता है। भ्रष्टाचार का क्या आलम है भारत में पिचासीवें स्थान पर। नेक्स्ट सवाल चांडलर गुड गवर्नेंट इंडेक्स है। गुड गवर्नमेंट इंडेक्स है चांडलर के द्वारा जारी किया गया इंडेक्स। गुड गवर्नमेंट में भारत की रैंक है फोर्टी सिक्स्थ, यानी छियालीसवां रैंक है भारत का। फिनलैंड यहाँ पर भी प्रथम है। विश्व खुशहाली सूचकांक 2022 की बात करें, हैप्पीनेस, खुशहाल एकदम हैप्पी हो गया आप, हैप्पीनेस एक सौ छत्तीसवें पायदान पर है। भारत है एक सौ छत्तीसवें स्थान पर है। भारत की रैंक है विश्व खुशहाली सूचकांक में 136 है। प्रथम रैंक खुशहाल में फिनलैंड है, उसके बाद सेकंड है वो डेनमार्क है, थर्ड रैंक है यहाँ पर आइसलैंड की। ठीक है, तो ये ध्यान रखना, जारी करता है यूएनएसडीएसएन है। विश्व खुशहाली सूचकांक में भारत की रैंक आपको पूछे तो आप कहेंगे एक सौ छत्तीसवीं रैंक है। खुशहाल में भी कितना योग हो रहा है, छः और चार दस हो गए, छः और तीन नौ, एक और दस, तो खुशहाल हो गए आप, दस हो गए। डेमोक्रेसी में कितना हो रहा था दोस्तों, उसमें भी चार और छः हो रहा था। यहाँ पर खुशहाल हो गए आप, लोकतंत्र था तभी आप खुशहाली आई, जब लोकतंत्र नहीं होता है उस केस में खुशहाल आप कैसे रहेंगे, तो ये भी एक सौ छत्तीसवें स्थान पर आ गए आप। नेक्स्ट यहाँ पर वैश्विक लैंगिक अंतर सूचकांक जेंडर गैप 2022 का इंडेक्स है। लैंगिक अंतर जेंडर गैप है, भारत की रैंक एक सौ पैंतीसवीं है। अब जेंडर गैप हो गया, चार और पाँच का गैप हो रहा है यहाँ पर, तीन एक और तीन आपके चार और यहाँ पर पाँच, एक सौ पैंतीस है जेंडर गैप।
तो जेंडर गैप भारत की जो रैंक है वो 135वीं है। प्रथम रैंक है आइसलैंड की है जेंडर गैप में, आइस और पानी में जो गैप है वो आइसलैंड जेंडर गैप जारी करता है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। नेक्स्ट वाला देखते हैं यहाँ पर Covid nineteen response index. Covid nineteen response index में भारत की रैंक है एट्टी सिक्स है। टॉप है न्यूजीलैंड है। रिस्पॉन्स भाई अच्छा दिया न्यूजीलैंड ने कोविड नाइन्टीन में। जारी करता लोभी इंस्टीट्यूट है कोविड नाइन्टीन रेस्पॉन्स इंडेक्स भारत है। रेस्पॉन्स अच्छा नहीं दिया, 86 स्थान पर भारत आया कोविड नाइन्टीन में। वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक 2021, वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक। जलवायु अच्छी रही तो आपका साथ तभी रहेगा, पर्यावरण के साथ कब रहेगा? जब अच्छी जलवायु रहेगी तो आपका साथ रहेगा। सात स्थान पर है भारत की रैंक वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक। प्रथम है मोजाम्बिक, ध्यान रखना जलवायु जोखिम में ये प्रथम मोजाम्बिक ध्यान। जर्मन वॉच ये जारी कौन करता है? इंपॉर्टेंट जर्मन वॉच करता है। वॉच देखिएगा जलवायु के लिए। आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2021 की बात करें, आर्थिक स्वतंत्रता हमारी, अब हम जब 2011 में जनगणना हुई थी तो हम कितने करोड़ थे? 121 करोड़ थे। और आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक में भारत की रैंक 2021 में कितनी रही? 121वीं है। प्रथम रैंक सिंगापुर की है, जारीकर्ता फाउंडेशन हेरिटेज है। आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 121 प्रथम सिंगापुर। नेक्स्ट यहाँ पर वैश्विक साइबर सुरक्षा सूचकांक, साइबर सुरक्षा की बात करें तो भारत की रैंक 10वीं है। अब साइबर सुरक्षा में ऑलरेडी इन्होंने योग करके 10 ही दे दिया है। साइबर सुरक्षा सूचकांक 2021 में इंडिया की रैंक है 10वीं। प्रथम रैंक है दोस्तों अमेरिका की साइबर सुरक्षा, अमेरिका प्रथम है, जारी करता अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ। एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स 2021 है। एनर्जी ट्रांजिशन में भारत की रैंक है सत्तासी, एट्टी सेवन्थ रैंक है एनर्जी में, 8 और 7 87। टॉप है स्वीडन, जारी करता वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम है। नेक्स्ट यहाँ पर इंडेक्स बात करूँ समावेशी इंटरनेट सूचकांक, समावेशी एक साथ समावेशी इंटरनेट सूचकांक 2021 में भारत की रैंक है उनचासवीं, समावेशी उनचासवीं, समावेशी इंटरनेट उनचासी इंटरनेट। तो भाई समावेशी इंटरनेट में प्रथम रैंक किसकी है? प्रथम स्वीडन की है। इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट के द्वारा इंडेक्स जारी हुआ है। वैश्विक युवा विकास सूचकांक, युवा विकास में 122वीं रैंक है। अब 121 करोड़ हुए, अब युवा का विकास किया भाई 122 पे आके 122 युवा विकास। सिंगापुर टॉप पर है, जारी करता कॉमनवेल्थ सचिवालय। नेक्स्ट अगर बात करूँ वैश्विक स्वास्थ्य सुरक्षा सूचकांक, स्वास्थ्य सुरक्षा है छः छः, स्वास्थ्य छः छः, स्वास्थ्य यानी छः और सुरक्षा यानी छः, स्वास्थ्य सुरक्षा, वैश्विक स्वास्थ्य सुरक्षा क्या है? छः छः छियासठ है। टॉप अमेरिका है, ध्यान रखना स्वास्थ्य में टॉप अमेरिका है। जारी करता Bloomberg school of public health और Johns Hopkins centre for health security.
नेक्स्ट यहाँ पर एशिया प्रशांत व्यक्तिगत स्वास्थ्य सूचकांक, अब एशिया प्रशांत यहाँ पर भी 10 हो गए योग हो गए, स्वास्थ्य अच्छा है तो 10 पे ही रहेंगे आप। एशिया प्रशांत व्यक्तिगत स्वास्थ्य सूचकांक 2021 भारत की रैंक टेंथ है, ग्यारह देशों में 10 स्थान पर है भारत भाई, ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। फर्स्ट रैंक सिंगापुर की है, सेकंड ताइवान की है, थर्ड जापान की है। जारी कौन किया? इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट यानी ये भी ई आई यू के द्वारा। अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स में भारत की रैंक 2021 में चालीसवीं है। बौद्धिक संपदा है, आप चालीसवें स्थान पर हैं, अच्छी खासी बुद्धि है चालीसवें स्थान पर, यानी चार गुणा दस हो रहा है ना, अच्छी बुद्धि हुई तभी तो आपने चार गुणा दस किया। 2023 में भारत की रैंक थी बयालीसवीं, अभी चालीसवीं है। टॉप अमेरिका ध्यान रखना, जारी करता है चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स है। नेक्स्ट यहाँ पर स्टार्टअप्स इकोसिस्टम इंडेक्स है, स्टार्टअप इकोसिस्टम इंडेक्स में भारत की रैंक तीसरी है और ये अप ब्लिंक्स के द्वारा जारी हुआ इंडेक्स है। फर्स्ट अमेरिका की, भारत तीसरी है स्टार्टअप इकोसिस्टम, ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है। सतत विकास सूचकांक 2022 है, सतत विकास सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल इंडेक्स, जो सतत विकास सूचकांक 2022 में भारत की रैंक है भाई, सतत विकास है। जब 2011 में जनगणना हुई थी ना, हम 121 करोड़ थे, वो भारत की रैंक 2022 में मिल गई। यहाँ पर फिनलैंड टॉप स्थान पर है सतत विकास में, जारी करता है यूएनओयूएस। एजेंडा है सतत विकास का 2030 तक, 17 सतत विकास लक्ष्य हैं। पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2022, पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2022 है। तो पर्यावरण की बात आई तो आपने कहा मैं 18 गुना मेहनत कर दूंगा, लेकिन पर्यावरण को है एकदम सही रखूंगा। 180वीं रैंक है इंडिया की, ध्यान रखना, पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक। अब जैसे ही आप 18 साल के हुए आपका दायित्व हो गया पर्यावरण के प्रति भी ध्यान रखना, तो 180वीं रैंक हो गई पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक भारत की। टॉप रैंक डेनमार्क है भाई, मार्क कर दो पर्यावरण के लिए, मार्क करो कहाँ पर गलतियाँ हो रही है, डेनमार्क टॉप है और जारी करता है येल और कोलंबिया विश्वविद्यालय दोनों। नेक्स्ट यहाँ पर ग्लोबल ड्रग पॉलिसी इंडेक्स 2021 भारत की रैंक 18वीं है, टॉप नॉर्वे है, हार्म रिडक्शन कंसोर्टियम इसके जारी करता है। एशिया पावर इंडेक्स 2021 है, पावर के केस में भारत की रैंक चौथी है, power index Asia power index Bharat की रैंक चौथी, अमेरिका की है टॉप पे, जारी करता लोवी इंस्टीट्यूट ऑस्ट्रेलिया। विश्व प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक है भाई, ये प्रतिस्पर्धात्मकता सूचकांक 2022 में भारत की रैंक है सैंतीसवीं, प्रतिस्पर्धा में भी 10 हो रहा, 3 और 7 है, ध्यान रखना भाई, ट्रिक में कहीं आप ऑप्शन में योग करने बैठ जाओ और मिल जाए आपको 10 ही। 3 और 7 इंडिया की रैंक है विश्व प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक सैंतीसवीं, प्रथम डेनमार्क की है, जारीकर्ता आईएमडी है। नेक्स्ट यहाँ पर स्पीड टेस्ट ग्लोबल इंडेक्स है, स्पीड टेस्ट जो कि ओकला के द्वारा जारी किया गया, भारत की रैंक स्पीड टेस्ट में सेवेंटी नाइन्थ है, नॉर्वे सिंगापुर टॉप पर है। तो ये प्रमुख इंडेक्स थे 2021-22 के। अब बात करें फसलों की, रबी की फसल, खरीफ की फसल, जायद की फसल, टीचर्स अक्सर यहाँ से सवाल पूछती हैं। अब एक तो ये फसलें कब बोई जाती हैं और एक इनमें वर्तमान में क्या स्थान है और बाकी ये फसलों के उदाहरण ध्यान रखना। रबी की मुख्य फसलों में आपकी जौ, गेहूं, जई, ये जई भी आपके मिलेट्स में है, चना, मटर, दाल, अलसी और सरसों, ये रबी की है।
रबी की फसलें हैं जो कि सर्दियों में बोई जाती हैं, खरीफ की फसलें हैं गर्मियों में बोई जाती हैं, जैसे जुलाई से अक्टूबर है वो खरीफ की फसलें। दक्षिण पश्चिम ग्रीष्म मानसून के दौरान खरीफ की फसलों में आपकी चावल है, मक्का है, ज्वार है, बाजरा वाला मिलेट है, रागी मिलेट है, सोयाबीन है, मूंगफली तिलहन, कपास, तिल, ये सभी खरीफ की हैं। रबी और खरीफ काफ़ी बार एक सवाल है एनसीईआरटी में दिया हुआ है, कौन सी फसल रबी और खरीफ दोनों है, तो वो दोस्तों अरंडी है। जायद की फसलें हैं जो आपके फ्रूट्स वगैरह हो जाते हैं, वेजिटेबल हो जाती है, तरबूज, ककड़ी, खीरा, खरबूजा, जो कि रबी और खरीफ के मध्य में बोई जाती है मार्च अप्रैल में, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर विटामिन का रासायनिक नाम और उनकी विटामिन की खोज कब हुई है। बात करें विटामिन के सभी डिजीज़ कौन सी है पर्टिकुलर अलग अलग विटामिन की। विटामिन की खोज है 1913 में हुई है। 1913 से लेकर जितने भी विटामिन खोजे गए हैं वो उन्नीस सौ लास्ट अड़तालीस लास्ट विटामिन बी ट्वेल्व की खोज हुई थी, ध्यान रखना। अब विटामिन की खोज है वो की है फंक ने। फंक ने भोजन में वाइटल एमिन है, जब विटामिन की खोज की तब उसका नाम था वाइटल एमिन, महत्वपूर्ण अमीन। इसकी खोज जिसको बाद में एमाइन या विटामिन पहली बार 1926 में ये अलग कर दिया गया नाम विटामिन कर दिया गया। 1913 में फंक के द्वारा इसकी खोज एक तरीके से, और 1913 और 1948 के बीच में सभी विटामिन की पहचान हो चुकी थी। पहला विटामिन बी वन था, प्रथम विटामिन जिसकी खोज हुई वो बी वन था। कब? 1936 में। ये ध्यान रखना, बी वन पहला विटामिन 1936 में। लास्ट कौन सा है? बी ट्वेल्व है 1948 में। अब ये आपको पूछ लें एनीमिया जो डिजीज़ है किस विटामिन की कमी से होता है, इंपॉर्टेंट सवाल बनता है। Vitamin B six, B twelve इन दोनों की कमी से एनीमिया होता है, और अलग से यदि दोनों ही नहीं हो तो फोलिक एसिड दे दे तो आप कहेंगे इससे भी एनीमिया हो जाता है। विशेषकर एनीमिया में क्या होता है, हीमोग्लोबिन की कमी होती है, रुधिर की कमी होती है, फोलिक एसिड की कमी से एनीमिया हो जाता है। विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से एनीमिया अलग अलग प्रकार का है, माइक्रोकेटिक एनीमिया है बी सिक्स की कमी से, और मेगालोब्लास्टिक एनीमिया है बी ट्वेल्व की कमी से। अब जैसे मैंने कहा विटामिन बी वन है वो पहला विटामिन था जो खोजा गया, कब? 1910 में। सेकंड कौन सा था? विटामिन ए था, रेटिनॉल जैसे कहते हैं आप केमिकल नाम विटामिन ए का 1913 में। बी वन को थाइमिन कहा जाता है 1910 में। बी टू, अब सभी बी कॉम्प्लेक्स देख लीजिएगा। बी टू है राइबोफ्लेविन 1920 में, बी थ्री नियासिन ध्यान रखना, बी फाइव है पेंटाथोनिक है, बी सिक्स है पायरिडॉक्सिन, बी सेवन है biotin, B seven folic acid, B seven है folic acid. Vitamin B twelve है साइनोकोबाल्मिन 1948 में खोजा गया। बी ट्वेल्व है यीस्ट में पाया जाता है, यीस्ट का एक्टिव यीस्ट में पाया जाता है, मृत नहीं एक्टिव यीस्ट होना चाहिए तभी वो बी ट्वेल्व है। बी ट्वेल्व हमारे शरीर के लिए काफ़ी आवश्यक विटामिन है और बी ट्वेल्व की कमी हो जाती है तो आपको एक तरीके से मेमोरी लॉस हो जाती है, बाल झड़ने भी स्टार्ट हो जाते हैं और कमजोरी सी महसूस होती है बी ट्वेल्व की कमी से, शरीर में झंझनाहट वगैरह। लीवर में कौन सा विटामिन है? बी ट्वेल्व है।
और विटामिन सी एस्कॉर्बिक एसिड है, 1920 में इसको खोजा गया। विटामिन डी है कैल्सीफेरॉल कहते हैं, 1920 में ये। विटामिन ई टोकोफेरॉल 1922 में। तो ये सभी विटामिन के केमिकल नाम है। विटामिन के रक्त का थक्का है और इसे दोस्तों फाइनोडाइन कहा जाता है, 1929 में इसको खोजा गया। ये सभी विटामिन और इनकी कमी से होने वाले रोग को भी आप देख सकते हो। विटामिन ए से रतौंधी और जीरोफथलमिया हो जाता है। सी से स्कर्वी, मसूड़ा जो दांतों का स्कर्वी रोग, मसूड़ा फूल जाता है। विटामिन डी से सूखा रोग जिसे रिकेट्स बोलते हैं। ई से जनन शक्ति कम होना, के से रुधिर का स्राव होना, एंठन हीमोफीलिया रोग है। बी थ्री त्वचा पर दाद होना, बी सेवन लकवा और शरीर में दर्द है। बी वन बेरी बेरी डिजीज हो जाता है जो एक कुपोषण वाला रोग है बेरी बेरी। अब इंपॉर्टेंट कुछ इतिहास के मैं जीके बता देता हूँ जहाँ से अक्सर टीचर सवाल है वो पूछ ही लेती है। अब इन इंपॉर्टेंट में भारत के लिए सेक्रेटरी ऑफ स्टेट की नियुक्ति किस एक्ट के तहत हुई है? सेक्रेटरी ऑफ स्टेट की नियुक्ति भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन के तहत। आपको पूछ रहे भारत में विधायिका के द्वारा भारतीयों को प्रतिनिधित्व देने की व्यवस्था कौन से एक्ट के तहत हुई? तो भारतीय परिषद अधिनियम उन्नीस सौ सॉरी अठारह सौ इकसठ के द्वारा। नेक्स्ट यहाँ पर अप्रत्यक्ष निर्वाचन के सिद्धांत को मान्यता दी गई, वो 1909 वाला एक्ट है, भारतीय परिषद अधिनियम 1909, जिसमें अप्रत्यक्ष निर्वाचन के सिद्धांत को मान्यता दी गई। द्वैध शासन की नई पत्ती का प्रारंभ 1919 वाले एक्ट में हुआ। भारत में संघीय व्यवस्था के लिए अधिनियम में पहली बार उल्लेख है वो भारत सरकार अधिनियम 1935 में संघीय व्यवस्था के लिए अधिनियम पहली बार भारत सरकार अधिनियम 1935 है। भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम है 1947, ये कहाँ पर पारित हुआ? ब्रिटिश संसद में। भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1947 ब्रिटिश संसद में, ध्यान रखना। सर्वप्रथम संविधान सभा की बैठक है 9 दिसंबर 1946 को हुई थी। सच्चिदानंद सिन्हा रहे थे अध्यक्ष अस्थायी। केंद्रीय विधान परिषद को परिवर्तित करके द्विसदनीय विधानमंडल की व्यवस्था है किस एक्ट के तहत? तो भारत सरकार अधिनियम 1919 से। अब इसका अन्य नाम आपको याद रखना इंपॉर्टेंट, भारत सरकार अधिनियम को मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड मोंटेफोर्ड सुधार भी कहा जाता है। और इसी मोंटेफोर्ड सुधार 1919 के भारत सरकार अधिनियम के तहत द्विसदनीय विधानमंडल की व्यवस्था की गई। क्रिप्स मिशन प्रस्ताव को गांधी जी ने बाद की तारीख का चेक कहा था। शिमला सम्मेलन के दौरान भारत का वायसराय लॉर्ड वेवेल। भारत में सर्वप्रथम उच्चतम न्यायालय की स्थापना का प्रावधान किस एक्ट के इंपॉर्टेंट है? भारत में सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट रेगुलेटिंग एक्ट 1773 में इसका प्रावधान हुआ था। विधायी कार्यों को प्रशासनिक कार्यों से पृथक करने की व्यवस्था चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन, विधायी को प्रशासनिक कार्यों से अलग है अठारह सौ तिरपन का चार्टर एक्ट। भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन को भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन के द्वारा समाप्त किया गया, भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन के तहत। और नेक्स्ट यहाँ पर मार्ले मिंटो सुधार है, ये कौन सा है? भारतीय परिषद अधिनियम 1909 को मार्ले मिंटो सुधार कहा जाता है। क्रिप्स मिशन की बात करें तो ब्रिटेन के द्वारा भारत कब भेजा गया है ये? ये मार्च 1942 में। सर्वप्रथम संविधान सभा के गठन का आश्वासन अगस्त प्रस्ताव के द्वारा दिया गया और राजगोपालचारी फॉर्मूला है 1944 के द्वारा प्रस्तुत किया गया।
1935 का अधिनियम, इसने प्रांतीय स्वायत्तता, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, प्रांतीय स्वायत्तता है 1935, प्रांतीय स्वायत्तता 1935। अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट सवाल आपके लिए, प्रस्तावना में स्वतंत्रता, समता और बंधुता के आदर्श का सिद्धांत है, ये कहाँ से लिया गया है? प्रस्तावना में स्वतंत्रता, समता और बंधुता के आदर्श है दोस्तों फ्रांस से लिए गए। कहाँ से? आप कहेंगे फ्रांस से। अब यहाँ पर बात करूँ विदेशी स्रोत की, जैसे आपको सिंपल सा पूछ रहे हैं मौलिक अधिकार किस देश से, आप कहेंगे यूएसए से लिया गया। आयरलैंड से क्या लिया गया है? डीपीएसपी। डीपीएसपी आगे विस्तृत देखेंगे, सवाल बन रहे हैं। ऑस्ट्रेलिया से क्या लिया गया है? प्रस्तावना की भाषा ऑस्ट्रेलिया से। समवर्ती सूची का प्रावधान ऑस्ट्रेलिया से। समवर्ती सूची आपको पूछ लें, प्रस्तावना पूछ लें ऑस्ट्रेलिया से। आपातकाल पूछ लें आप कहेंगे जर्मनी। संविधान संशोधन की प्रक्रिया पूछे तो दक्षिण अफ्रीका। मौलिक कर्तव्य हैं, ग्यारह फंडामेंटल ड्यूटीज हैं वो यूएसएसआर से। ब्रिटेन से संस्थात्मक शासन प्रणाली और एकल नागरिकता ब्रिटेन से ली गई है। आप कमेंट सेक्शन में बताना जापान से क्या लिया गया है, ठीक है। मौलिक अधिकार और डीपीएसपी है, ये सवाल एक पक्का है, कंफर्म है, मान के चलिएगा। टीसीएस जब एग्जाम लें एसएससी के एग्जाम में और ये सवाल नहीं पूछे, ऐसा हो ही नहीं सकता है। तो विस्तृत जान लीजिएगा, आर्टिकल 12 से लेकर इक्यावन तक है। आर्टिकल रट लो भाई, आर्टिकल 12 से इक्यावन रट लो, क्योंकि एक सवाल मिल रहा है, रटने में टाइम नहीं लगेगा, आपके ऑलरेडी पहले देखे हुए हैं, रिवाइज कर लो भाई, आधे घंटे में काम हो जाएगा। वीडियो देखेंगे तो मैं आपको दस मिनट में रटा दूंगा। अब मौलिक अधिकार और डीपीएसपी, मौलिक अधिकार भाग तीन में मिलेंगे, आर्टिकल 12 से 35 है। कभी कभी सिंपल सा पूछ लेते हैं मौलिक अधिकार किस भाग में, तो भाग तीन में है, आर्टिकल 12 से लेकर 35 तक आपका मौलिक अधिकार है। अब बहुत से को आर्टिकल 14 का पता है, 15, 16, 17, 18 तक रटे हुए, लेकिन आर्टिकल 13 का पता नहीं है। आर्टिकल 13 है मौलिक अधिकार पर नियंत्रण करने की विधि है, वो आर्टिकल 13 है, मौलिक अधिकार पर नियंत्रण और मौलिक अधिकार है, ये आर्टिकल 12 से 35, जिसमें आर्टिकल 12 है वो राज्य की परिभाषा देता है और तेरह है मौलिक अधिकार पर नियंत्रण करने की विधि। अब यहाँ पर विशेष जो आर्टिकल है अधिकार का, समानता का अधिकार है चौदह से अट्ठारह, समानता आर्टिकल चौदह अट्ठारह, स्वतंत्रता आर्टिकल उन्नीस से बाईस। समानता सभी का रट्टा हुआ होना चाहिए, क्योंकि ये यदि यदि पता नहीं है तो आपको कुछ भी नहीं पता है। कहने का मतलब प्रत्येक एग्जाम में आपके टीचर्स रिपीट करती है, ये जैसे सवाल नहीं पता तो क्या पता आपको। समानता का अधिकार आर्टिकल चौदह से अट्ठारह, जिसमें आर्टिकल चौदह कानून के समक्ष सभी के लिए समानता, पंद्रह धर्म जाति लिंग जन्म स्थान आदि के आधार पर भेदभाव नहीं होगा, आर्टिकल पंद्रह। आर्टिकल सोलह है लोक नियोजन के अवसरों में सभी को समानता। आर्टिकल सत्रह है अस्पृश्यता का अंत। आर्टिकल अट्ठारह है उपाधियों का अंत है, ये विदेशियों के लिए लागू नहीं है, ध्यान रखना। एक सवाल पूछा हुआ एक एग्जाम में। आर्टिकल अट्ठारह आप टाइटल नहीं लगा सकते हो अपने आगे कुछ भी, उपाधियों का अंत है। सत्रह अस्पृश्यता का है। नेक्स्ट यहाँ पर बात करूँ स्वतंत्रता वाले आर्टिकल उन्नीस सौ बाईस में। अब स्वतंत्रता में विशेषकर आर्टिकल उन्नीस का पूछा जाता है, क्योंकि उन्नीस में काफ़ी भाग है, A B C D E G और एफ को अलग किया गया था, पहले संपत्ति का था, उसको फेल किया गया। अब आर्टिकल उन्नीस है बोलने की अभिव्यक्ति की आज़ादी। अब आर्टिकल उन्नीस में पूरी स्वतंत्रता में अलग अलग है। अब ट्रिक इसकी याद रखो ताकि आप भूले नहीं, एग्जाम में बार बार यहाँ से सवाल आते हैं और आप भूल जाए तो ये बात नहीं बनी। आर्टिकल उन्नीस की ट्रिक है बोस संग आया गया और बस व्यापार किया। बोस संग आया गया और व्यापार किया। मतलब क्या हुआ, आर्टिकल उन्नीस ए में बोस यानी बोलने की आज़ादी, बो यानी बोलने की आज़ादी, बोस यानी बोस, आर्टिकल उन्नीस बी में स यानी सभा की आज़ादी, ठीक है। और सी में संघ, सी से संघ ऑटोमेटिक हो जाएगा, बाकी संघ यहाँ पर आ गया सी से। अब A B C D E G ये क्रम वाइज है, ठीक है, तो दिक्कत नहीं होगी। बोस संघ आया गया और बस व्यापार किया, बोस के संग आया गया और बस क्या किया, व्यापार किया। अब सी में संघ बनाया, बी में आपने सभा की आज़ादी है, मतलब शांतिपूर्वक बिना हथियार के कहीं पर भी इकट्ठा हो सकते हो। संगठन बनाएंगे तो आपके उन्नीस सी है। डी में आप डॉन बन रहे हो, डॉन का मतलब कहीं पर भी आ जा रहे हो, बोस संघ आया गया, डी हो गया। ई में आप क्या है, ई है, बोस संघ आया गया, बस व्यापार किया, बसने की आज़ादी। ई में क्या है, एस्टेब्लिश हो रहे हो, स्थापित हो रहे हो आप, किसी भी क्षेत्र में रहने की आज़ादी है। और जी में जी जी बिज बिज बिजनेस कर रहे हो आप, व्यापार कर रहे हो, ठीक है। अभी हो गया पूरा उन्नीस रट लिया आपने। अब उन्नीस के बाद स्वतंत्रता में बीस इक्कीस बाईस की बात आती है। उन्नीस के बाद बीस की बात करूँ तो बीस इक्कीस बाईस, इक्कीस ए से तो बहुत बार पूछा हुआ सवाल है। अब बीस से है अपराधों के दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण है, आपको संरक्षण दिया जाएगा। दोष सिद्धि आपके केस में, यदि दोष आपने किसी केस में आपको अरेस्ट किया जाता है उस केस में आप वो होना चाहिए, उस केस में आप प्रूफ दे सकते हो कि दोष सिद्धि आपको न्यायालय के समक्ष पेश किया जाता है ना, वहाँ पर आपको एक तरीके से स्वतंत्रता मिल रही है आर्टिकल बीस के तहत अपराधों के दोष सिद्धि के संबंध में। इक्कीस में है प्राण और दैहिक स्वतंत्रता यानी जीने का अधिकार इक्कीस में। इक्कीस ए में आपका शिक्षा का अधिकार एट्टी सिक्स कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के जरिए ऐड हुआ है, इक्कीस ए एट्टी सिक्स, ध्यान रखना, रट लेना। बाईस में कुछ दशा में गिरफ्तारी से संरक्षण, बीस और बाईस है, थोड़ा डिटेल में देखना आप। शोषण के विरुद्ध अधिकार आर्टिकल तेईस और चौबीस शोषण के विरुद्ध है। अब तेईस में क्या है, मानव के साथ दुर्व्यापार, बलात्श्रम पर प्रतिषेध है, मानव को खरीद प्रोक्त आप नहीं कर सकते हो। और चौबीस में है कारखानों में चौदह से कम आयु के बच्चे पर प्रतिषेध है। अब धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार आर्टिकल 25 से 28 है, धार्मिक स्वतंत्रता ये 25 से 28 है। तेईस चौबीस क्या था, शोषण के विरुद्ध था। और धार्मिक स्वतंत्रता है 25 से 28। धार्मिक में 25 में है अंतःकरण और किसी भी धर्म को मानने और प्रचार करने की स्वतंत्रता। 26 में है धार्मिक कार्यों के प्रबंध की स्वतंत्रता। 27 में किसी विशिष्ट कार्य के अभिवृद्धि के लिए टैक्स संबंधी स्वतंत्रता। 28 में सरकारी शिक्षण संस्थानों में धार्मिक शिक्षा नहीं दी जाएगी तथा धर्म विशेष पर, इनमें विशेषकर आर्टिकल 28 पूछा जाता है, ज़्यादातर ये नहीं पूछे जाते हैं और बाकी आपको पता तो होना ही चाहिए। अब उनतीस तीस जरूर पूछे जाते हैं। उनतीस तीस क्या है, अल्पसंख्यक वाला संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार है इसमें। उनतीस में आपके अल्पसंख्यक वर्ग को उनकी भाषा, लिपि और संस्कृति को सुरक्षित रखने का। तीस में वो उनको शैक्षणिक संस्थान स्थापित करने का अधिकार है अल्पसंख्यकों को, आर्टिकल तीस में। अब बत्तीस है, आर्टिकल बत्तीस है संवैधानिक उपचार है। यदि आपके उपरोक्त मैंने जो अधिकार बताए, मौलिक अधिकार बताए हैं, उनमें हनन होता है ना, डायरेक्टली आप सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हो। हनन होता है आर्टिकल बत्तीस के तहत सुप्रीम कोर्ट में आप रिट लगा सकते हो कि मेरे इस विशेष अधिकार का, मौलिक अधिकार का हनन हुआ है, तो वहाँ पर सुप्रीम कोर्ट में आप 32 के तहत, 226 के तहत हाई कोर्ट में लगा सकते हो रेट। आर्टिकल 33 है मौलिक अधिकार को लागू करने में संसद की शक्ति है, आर्टिकल 33 है। 34 है सैन्य क्षेत्र और कानून के समय मौलिक अधिकार पर प्रतिबंध संबंधी प्रावधान, ये ध्यान रखना 34 है, सैन्य क्षेत्र और कानून के समय मौलिक अधिकार पर प्रतिबंध है। 35 मौलिक अधिकार लागू करने संबंधी प्रावधान 35 में। अब बात कर लेते हैं डीपीएसपी यानी नीति निर्देशक सिद्धांत जो राज्य के हैं। मौलिक अधिकार आर्टिकल 12 से 35 तक है। मौलिक अधिकार ध्यान रखना आर्टिकल 12 से 35 तक है। सॉरी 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 सॉरी, ये तो हो गया आपके मौलिक अधिकार, लेकिन डीपीएसपी की हम बात कर रहे हैं। मौलिक अधिकार तो कंप्लीट हो गया। डीपीएसपी की बात करें तो आर्टिकल 36 से 51 है। मौलिक अधिकार के बाद डायरेक्टली डीपीएसपी आ जाता है, भाग 4 में है, भाग 4 36 से 51। अब ये सभी आर्टिकल आपको पता होना चाहिए, इनसे बहुत बार एग्जाम में सवाल पूछा जाता है और आप देखते नहीं हो डीपीएसपी, आप मात्र फंडामेंटल राइट्स दे के चले जाते हो, तो ये डीपीएसपी भी अनिवार्य हैं। जैसे आर्टिकल 36 में राज्य की परिभाषा आर्टिकल 36 में, 37 में क्या है, नीति निर्देशक तत्व न्यायालय में वाद योग्य नहीं माना गया है, डीपीएसपी है, न्यायालय में आप वहां पर वाद दायर नहीं कर सकते हो, डीपीएसपी 37 है। 38 ध्यान रखना, लोक कल्याणकारी राज्य तथा उनकी नीतियों का वर्णन किया गया है। लोक कल्याणकारी राज्य ये किस सभी किसके अंतर्गत आ रहे हैं, आर्टिकल 36 से 51 तक डीपीएसपी में आ रहे हैं, क्योंकि आपको पूछा जाता है, जैसे पूछ ले ग्राम पंचायत के गठन का प्रावधान किसके अंतर्गत आता है, तो वहाँ पर संघ इस प्रकार दे देंगे, डीपीएसपी दे देंगे, मौलिक अधिकार दे देंगे, कर्तव्य दे देंगे। तो ग्राम पंचायत का संगठन भी डीपीएसपी। आपको पूछ रहे समान कार्य के लिए समान वेतन का प्रावधान, समान न्याय और निःशुल्क विधि सहायता, यानी एक महिला है, एक मैन है, एक वुमन है, तो समान कार्य करे तो उनको वेतन समान मिलना चाहिए, आर्टिकल उनतालीस उनतालीस कहता है, ये ध्यान रखना, समान कार्य समान वेतन, ये भी डीपीएसपी है। लोक कल्याणकारी राज्य तो और उनकी नीतियों का वर्णन है, ये भी डीपीएसपी में आर्टिकल 38 के तहत लोक कल्याणकारी राज्य। और 37 है नीति निर्देशक तत्व न्यायालय में वाद योग्य नहीं है। अड़तीस उनचालीस आपके हो गया समान कार्य समान वेतन। 40 में ग्राम पंचायत को गठन का प्रावधान 40 है। 41 है कुछ परिस्थितियों में सभी नागरिकों को काम, शिक्षा, लोग सहायता पाने का अधिकार है, तो राज्य वो सहायता देंगे। आर्टिकल 42 में न्याय संगत और मानव उचित दशाओं तथा प्रसूति सहायता है, प्रसूति सहायता है आर्टिकल 82। 43 में क्या है, मजदूरी और कुटीर उद्योगों को प्रोत्साहन आर्टिकल 43 है, मजदूर और कुटीर कुटीर उद्योग 43। 44 है, वेरी इंपॉर्टेंट लगाइएगा भाई, 44 वेरी इंपॉर्टेंट क्यों, काफ़ी बार एग्जाम आता है। समान नागरिक संहिता, यूनिफॉर्म सिविल कोड, समान नागरिक संहिता है आर्टिकल 44। 45 में ये भी वेरी इंपॉर्टेंट लगाओ, 45 बच्चों को मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा की जिम्मेदारी राज्य की होगी, ये आर्टिकल 45 है। 46 में अनुसूचित जाति, जनजाति और अन्य वर्गों की शिक्षा और अब अनुसूचित जाति, जनजाति और अदर वर्गों की शिक्षा संबंधित हितों का प्रावधान है, वो 46 में है।
सैंतालीस में है पोषण और जीवन स्तर के लिए लोक स्वास्थ्य में सुधार का कर्तव्य है, ये सैंतालीस में है। अड़तालीस में ध्यान रखना कृषि और पशुपालन संबंधित प्रावधान, कृषि पशुपालन अड़तालीस है और अड़तालीस ए लगा हुआ वेरी इंपॉर्टेंट। पर्यावरण और वन्य जीवों का संरक्षण है वो अड़तालीस ए में, कृषि पशुपालन अड़तालीस। उनचास में महत्वपूर्ण स्थान और वस्तुओं का संरक्षण है, ये भी वेरी इंपॉर्टेंट लगाओ। यानी जो लास्ट वाले आपको दिख रहे हैं अड़तालीस, उनचास, पचास, इक्यावन, इक्यावन है, वेरी इंपॉर्टेंट है सभी। अड़तालीस से पर्यावरण और वन्य जीवों का संरक्षण, उनचास में महत्वपूर्ण स्थान और वस्तुओं का संरक्षण, पचास में कार्यपालिका और न्यायपालिका कार्य विभाजन, इक्यावन में क्या है अंतर्राष्ट्रीय शांति, बहुत बार टीसीएस ने पूछा है अंतर्राष्ट्रीय शांति इक्यावन में। और भाग चार अ में मौलिक कर्तव्य हैं, फंडामेंटल ड्यूटीज हैं, इक्यावन ए, चार ए, ग्यारह मौलिक कर्तव्य, शुरुआत में दस था। अब अब देख लेते हैं प्रमुख साइंस के फॉर्मूले जो इलेक्ट्रिसिटी के हैं, विशेषकर जहाँ से न्यूमेरिकल के सवाल बनते हैं डायरेक्टली। अब फॉर्मूले हैं आई बराबर क्यू अपॉन टी, सभी इजी इजी हैं, सभी सीजीएल लेवल की तैयारी करें पता होगा, लेकिन एक बार रिवाइज कर लो आप। धारा आवेश प्रवाह की दर को धारा कहा जाता है, क्यू बराबर आप एन ई ले लो और टी, क्योंकि काफ़ी बार यहाँ पर पूछ लेते हैं नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं और इलेक्ट्रॉन का आवेश आपको दिए पता होता है और समय दे दिया जाता है, तो उस केस में ये फॉर्मूला क्यू बराबर एन ई अपॉन टी ध्यान रखना होता है आपको। वी बराबर I R, ओम का नियम है, और ध्यान रखना ये जो संयोजन होता है प्रतिरोधों का, तो श्रेणी क्रम में संयोजन में आप डायरेक्टली are बराबर R one plus R two plus R three करेंगे, और समांतर क्रम में एक बटा आर बराबर एक बटा आर वन प्लस एक बटा आर टू प्लस एक बटा आर थ्री देता है। अब एच बराबर क्या हो जाता है, हीट बराबर वीट हो जाता है। एच यानी हीट, हीट बराबर आप कहेंगे वीट, हीट बराबर वी, ये आवेश है, आई आपके धारा है, टी समय है। और क्योंकि पी, अब देखिए बात करूँ पी बराबर क्या होता है, शक्ति क्या होती है, कार्य करने की दर शक्ति होती है, शक्ति कार्य का मतलब क्या है, एक तरीके से हीट ही तो है कार्य, यानी वीट, वीट अपॉन टी है, ये टी से टी कैंसिल, पी बराबर वी आई भी आप कह सकते हो, शक्ति बराबर विभवांतर और धारा। अब वी बराबर ई अपॉन क्यू आप लिख सकते हो, और ये विशेषकर ये ध्यान रखना आप, ठीक है, प्रतिरोध का किससे संबंध रखता है, आर बराबर प्रतिरोध बराबर प्रतिरोधकता और जो चालक तार है उसकी लंबाई और उसके अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल, इस पाइप से संबंध रखता है। प्रतिरोध है, प्रतिरोध है चालक तार की लंबाई के समानुपाती और अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल की क्या होता है, व्युत्क्रमानुपाती। अनुप्रस्थ काट कौन सी, ये जैसे वायर है ना, तो इसके अनुप्रस्थ काट है, आप इसको कट करेंगे ना, दो एक सर्किल के रूप में आपको मिलेगा ना, उसका क्षेत्रफल है, ठीक है। अब ये आपको पूछ रहे कोई न्यूमेरिकल यूनिट पूछ ले कितनी बिजली खर्च हुई है, तो उस केस में आप निकालेंगे किलो वाट आवर है। जैसे कि कोई बल्ब है, हजार कितना सात सौ वाट का बल्ब है, इतना बल्ब होता नहीं है, सौ वाट का बल्ब मान लेते हैं, सौ वाट का बल्ब है, प्रतिदिन पाँच घंटे जलता है, तीस दिन में कितने यूनिट बिजली खपत होगी, तो आप कहेंगे इसके लिए तो मेरे को किलो वाट और निकालना पड़ेगा। अब ये सौ वाट है, इसको किलो वाट में बदलने के लिए मैं क्या करूँगा, सौ बटा हज़ार करूँगा, तब मेरे पास किलो वाट आ जाएगा। अब किलो वाट आ गया, अब कितने घंटे हैं, पाँच घंटे प्रतिदिन तीस दिन चली तो कितने हो गए, पाँच गुणा तीस आप करेंगे, और ये आपके के डब्ल्यू एच बराबर जितनी के डब्ल्यू एच उतनी यूनिट हो जाएगी, एक यूनिट का रेट दे रखा तो इजीली आप उसको कैलकुलेट कर सकते हो। नेक्स्ट यहाँ पर प्रमुख राष्ट्रीय केंद्र संस्थान देख लेते हैं।
ये टॉपिक भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, अक्सर एक सवाल यहाँ से आ जाता है। प्रमुख राष्ट्रीय केंद्र है, संस्थान है, वो कहाँ पर है, ठीक है। जैसे सलीम अली पक्षी विज्ञान और प्राकृतिक इतिहास केंद्र कोयम्बटूर में है। प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान अहमदाबाद में, उन्नत प्रौद्योगिकी केंद्र पुणे में है, नेशनल मस्तिष्क अनुसंधान केंद्र मानेसर, नेशनल पोषण संस्थान ध्यान रखना हैदराबाद में है। सभी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। काजरी की बात करें यानी central arid research institute Kajri कहाँ पर है? जोधपुर राजस्थान। नेशनल जल विज्ञान हाइड्रोलॉजी संस्थान बेलगाम रुड़की। नेशनल प्राकृतिक चिकित्सा संस्थान आप कहेंगे पुणे में है। डीएनए फिंगरप्रिंटिंग और डायग्नोस्टिक केंद्र हैदराबाद में इंपॉर्टेंट है। परिवर्तित ऊर्जा साइक्लो साइक्लोट्रॉन केंद्र कलकत्ता में, ये भी इंपॉर्टेंट है, साइक्लोट्रॉन का भी कलकत्ता में। राष्ट्रीय होम्योपैथी संस्थान कलकत्ता में। भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र ट्रॉम्बे मुंबई इंपॉर्टेंट है दोस्तों। गणितीय विज्ञान संस्थान चेन्नई में है, गणितीय विज्ञान। टाटा मूलभूत अनुसंधान संस्थान टीआईएफआर मुंबई में है। इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र कलपक्कम तमिलनाडु में है, वेरी इंपॉर्टेंट है। इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र कलपक्कम तमिलनाडु। भारतीय चारागाह एवं चारा अनुसंधान संस्थान ये है दोस्तों झांसी में। सेंट्रल धान अनुसंधान केंद्र कटक में, धान है कटक में। सेंट्रल धान यानी मिलेट, मिलेट की बात हो रही है, नहीं मिलेट तो अलग है बाजरा, ये धान चावल है, ठीक है। सेंट्रल धान अनुसंधान केंद्र कटक है। नेशनल ब्रेन अनुसंधान केंद्र गुड़गांव। नेशनल आयुर्वेद संस्थान Jaipur. National institute of immunology New Delhi है, इम्यूनोलॉजी नई दिल्ली। भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान दलहन का कानपुर में है। Central drug research institute Lucknow. केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान मैसूर में है, खाद्य प्रौद्योगिकी मैसूर में ध्यान रखना। सेंट्रल कांच एवं मृत्तिका चीनी मिट्टी अनुसंधान संस्थान कलकत्ता। जितने भी अनुसंधान केंद्र हैं ये ध्यान रखना। उत्कृष्टता केंद्र अनुसंधान केंद्र। केंद्रीय कपास अनुसंधान केंद्र नागपुर में है। केंद्रीय भारतीय भाषा संस्थान है। भाई टीसीएस ने ये सवाल न जाने कितनी बार पूछा था प्रीवियस एग्जाम में। केंद्रीय भारतीय भाषा संस्थान मैसूर में, भारतीय भाषा मैसूर में। केंद्रीय चमड़ा अनुसंधान संस्थान अडयार चेन्नई। केंद्रीय भेड़ और ऊन है Avikanagar Tonk Rajasthan. All India Institute of Speech and Hearing, All India Institute of Speech and Hearing Mysore में है। सेंट्रल कृषि अभियांत्रिकी संस्थान भोपाल। सेंट्रल मत्स्य पालन शिक्षा संस्थान मुंबई में है। सेंट्रल शैक्षिक प्रौद्योगिकी संस्थान नई दिल्ली है। सेंट्रल सड़क प्रौद्योगिकी संस्थान कोकराझार है। Indian School of Mines and Applied Geology mines वाली है धनबाद में। अब माइंस का आपको अनुसंधान संस्थान सेंट्रल का पूछे वो भी धनबाद में। राष्ट्रीय शर्करा संस्थान कानपुर में है। सेंट्रल इलेक्ट्रॉनिक्स और इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग अनुसंधान संस्थान पिलानी में है। सेंट्रल नमक और समुद्री रसायन अनुसंधान संस्थान भावनगर। सेंट्रल मृदा लवणता अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली। वन शिक्षा निदेशालय देहरादून। भारतीय चलचित्र एवं दूरदर्शन संस्थान पुणे।
नेशनल ग्रामीण विकास संस्थान हैदराबाद, नेशनल समुद्र विज्ञान संस्थान गोवा, नेशनल पावर प्रशिक्षण ट्रेनिंग जो इंस्टीट्यूट है वो फरीदाबाद में है। राष्ट्रीय टीबी संस्थान दोस्तों बेंगलुरु में है। राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान करनाल हरियाणा में, राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन संस्थान नई दिल्ली में, राष्ट्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान लखनऊ में, राष्ट्रीय हिंदी संस्थान कहाँ पर, हिंदी वाले आगरा में, भाषा का कहाँ पर बताए ऊपर आप लोग रिकॉल करो। राष्ट्रीय मसाला अनुसंधान संस्थान कोझिकोड में और राष्ट्रीय वन प्रबंधन भोपाल में। तो ये प्रमुख इंस्टीट्यूट है। pdf में एक बार और दोबारा देख लेना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम चैनल की लिंक मिल जाएगी, ज्वाइन कर लेना, ये सभी आप रिवाइज कर लेना। अब क्लासिकल डांस, जब डांस की टीसीएस की बात आती है, एसएससी की बात आती है और एसएससी डांस से सवाल ना पूछे ये हो ही नहीं सकता। और इसमें शास्त्रीय नृत्य तो सबसे सिंपल बनता है, सभी को पता होना चाहिए। अब यदि आपको ये पूछ लें कि संगीत नाटक अकादमी के अनुसार भारत में शास्त्रीय नृत्य कितने हैं, संगीत नाटक अकादमी बताती है आठ, संस्कृत मंत्रालय बताता है नौ, संस्कृत मंत्रालय ने छह को भी ऐड किया है। बाकी भरतनाट्यम, कथक, कुचिपुड़ी, ओडिसी, कथकली, सत्रिया, मणिपुरी और मोहिनीअट्टम, ये आठ प्रमुख क्लासिकल डांस हैं। शास्त्रीय नृत्यों के नौ रस हैं। संस्कृत मंत्रालय ने छह नृत्यों को भी भारत का शास्त्रीय नृत्य बताया है। छऊ में भी अलग अलग हैं, जैसे कि आपको पुरुलिया छऊ पूछे तो बंगाल का है, ठीक है, सेराईकेला छऊ पूछे तो झारखंड का है, मयूरभंज छऊ पूछे तो उड़ीसा का है, मयूरभंज उड़ीसा, पुरुलिया बंगाल और सेराईकेला छऊ झारखंड। अब बात कर लेते हैं सभी क्लासिकल डांस कहाँ के हैं। जैसे कुचिपुड़ी है, कच्चीपुड़ी आंध्र प्रदेश में, भरतनाट्यम तमिलनाडु, कथकली केरल, कथक उत्तर प्रदेश, मोहिनीअट्टम केरल, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, मणिपुरी मणिपुर, कथक आपके उत्तर भारत में, सत्रिया असम का, सत्रिया असम का। अब ये तो इजी इजी है, इजी सवाल ज़्यादातर सीजीएल में शायद ही आपको पूछे जाएंगे। प्रमुख आपको शास्त्रीय नृत्यों के डांसर हैं, ये सवाल एक इंपॉर्टेंट बनता है क्योंकि जीडी में काफ़ी इंपॉर्टेंट ये सवाल आया था एसएससी में हाल ही में। अब इसमें जैसे आपको पूछ ले रुक्मणी देवी अरुंदले हैं किस क्लासिकल डांस की प्रतिपादक है, डांसर है, तो आप कहेंगे भरतनाट्यम है, रुक्मणी देवी अरुंदले भरतनाट्यम। पंडित बिरजू महाराज पूछे तो आप कहेंगे कथक है। केलुचरण मोहपात्रा पूछे तो ओडिशा है, ओडिशी। गुरु बिपिन सिंह पूछे तो मणिपुरी, बिपिन सिंह मणिपुरी। गुरु वेम्पति चिना सत्यम है कुचिपुड़ी, वेम्पति चिना सत्यम कुचिपुड़ी। सोनल मान सिंह भरतनाट्यम और ओडिशी दोनों है। पद्म सुब्रमण्यम भरतनाट्यम है। शोभना नारायण, शोभना नारायण है कथक की है, ठीक है। श्रीमांता शंकरदेव इंपॉर्टेंट है, श्रीमाता शंकरदेव वेरी इंपॉर्टेंट सत्रिया, श्रीमांता शंकरदेव सत्रिया। नेक्स्ट यहाँ पर मृणालिनी साराबाई है भरतनाट्यम और कथकली। और कलामंडलम कलानी कुट्टी अम्मा है मोहिनीअट्टम, इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, कलानी कुट्टी अम्मा मोहिनीअट्टम। यामिनी कृष्णमूर्ति कुचिपुड़ी और भरतनाट्यम। वी सत्यनारायण शर्मा कुचिपुड़ी के हैं। तंजोर बालकृष्ण बाल सरस्वती हैं, ये भरतनाट्यम। कुमार कमला कथक, कुमारी कमला कथक। और अलारमेल वेली है, जीडी में आ चुका है भरतनाट्यम।
नेक्स्ट यहाँ पर बात करें, भारत में लिटरेसी रेट में अलग अलग घुमाकर सवाल पूछा जाता है। साक्षरता दर में राज्यों का ध्यान रखना, चौहत्तर पॉइंट जीरो चार परसेंटेज भारत की है और सबसे सर्वोच्च स्थान पर है साक्षरता में वो केरला है। आपको पूछ लें यूटी में सबसे ऊपर कौन है, लक्षद्वीप है। वैसे ओवरऑल में केरल की साक्षरता तिरानवे पॉइंट इक्यानवे फीसदी है, ठीक है। उसके बाद लक्षद्वीप है और यहाँ पर मिजोरम का सेकंड का ध्यान रखना क्योंकि एसएसजीडी में पूछा हुआ सवाल है। सेकंड स्थान पर है केरला के बाद मिजोरम है, मिजोरम के बाद त्रिपुरा, फिर गोवा। तो टॉप फाइव ऊपर से और नीचे से टॉप फाइव आपको पता होना चाहिए। सबसे कम साक्षरता बिहार की है तिरसठ पॉइंट बयासी, सेकंड है अरुणाचल प्रदेश की छियासठ पॉइंट पंचानवे, थर्ड है राजस्थान की सड़सठ पॉइंट जीरो छः, उसके बाद झारखंड, आंध्र प्रदेश। और नेक्स्ट यहाँ पर आपको एक होमवर्क के रूप में दे रहा हूँ भाषा जनगणना। भाषा जनगणना जरूर याद करके जाइएगा, एक सवाल बनेगा वहाँ से। और अन्य इंपॉर्टेंट जैसे संविधान से अक्सर सवाल प्रत्येक सीट में आ रहे हैं, अनुसूची है वो आपको देखना होगा। संविधान के प्रारंभ के समय 22 भाग थे, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे, 8 अनुसूचियां थी। वर्तमान में भाग 25 हैं, 12 अनुसूची हैं, अनुच्छेद हैं बहुत ज़्यादा है। वैसे मूल अनुच्छेद अभी भी तीन सौ पंचानवे, उसके अंतर्गत जैसे इक्कीस ए कर दिया वो उसके अंतर्गत है, इक्यावन ए करके ये अं, इसके अंतर्गत शामिल हैं। और 105 प्रमुख संविधान संशोधन जो 105वां है, राज्यों को अपने यहाँ सामाजिक और शैक्षिक रूप से पिछड़े वर्ग की पहचान करने का अधिकार। तो आपको याद रखना है 100 से लेकर सौवां संविधान संशोधन, एक सौ एकवां, एक सौ दोवां, एक सौ तीन, चार, पाँच, एक सौ पाँच तक कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट आपको ज़रूर पता होना चाहिए, ठीक है, वहाँ से सवाल बनते हैं। और अनुसूची जो 12 अनुसूची हैं ये सभी पता होना चाहिए 12 अनुसूची में। और जो लास्ट में ऐड हुई है ना अनुसूचियाँ, वो कौन से कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के जरिए ऐड हुई, जैसे नौवीं कौन सी तो प्रथम अनुसूची ऐड हुई नौवीं, उसके बाद दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं, ये किस संविधान संशोधन के जरिए ऐड हुई है और इसमें प्रावधान क्या क्या, विशेषकर इन चारों का प्रावधान पूछा जाता है। जैसे बारहवीं में नगर निगम है, ग्यारहवीं में पंचायती राज है, दसवीं में क्या है, दसवीं में दल विरोधी कानून है, दल विरोधी प्रावधान दसवीं में, नौवीं में है भूमि वाला, भूमि कर वाला, रेलवे वाला, ये नौवीं में है। आठवीं में भाषाएँ आ जाती हैं। और बाकी आपको ये सभी राज्यों का पता होना चाहिए। छठी अनुसूची में कौन सा राज्य नहीं पूछ लेते हैं तो आप कहेंगे एटीएम, यानी असम, त्रिपुरा, मिजोरम, मेघालय, ये आपके छठी में जनजाति क्षेत्र के प्रशासन का प्रावधान है। और पांचवी में अनुसूचित क्षेत्र और जनजाति के प्रशासन का नियंत्रण है। सातवीं में क्या है, समवर्ती सूची, संघ सूची, राज्य सूची है। और क्या रह गया, और चौथी में आपकी राज्यसभा की सीटों का आवंटन है, वो फोर्थ में है, ठीक है। तीसरी में वो अधिकार और शपथ वादे हो गए राष्ट्रपति उपाध्यक्ष को छोड़कर। दो में है जितने भी जैसे राज्य की गवर्नर है, राज्यसभा, लोकसभा, सुप्रीम कोर्ट, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश है, उनका वेतन का विवरण है। पहले में क्या राज्य और संघ शासित प्रदेशों की सूची है। अब जो तिहत्तरवां कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट हुआ है उसमें ग्यारहवीं अनुसूची को ऐड किया गया है। दसवीं अनुसूची है दल दल बदल विरोधी कानून है, ये बावनवें कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट उन्नीस सौ पिचासी के जरिए ऐड हुई है। बारहवीं अनुसूची है वो चौथरा संविधान संशोधन के तहत ऐड हुई है। बारहवीं अनुसूची में कितने विषय ये पूछा जाता है तो अट्ठारह विषय हैं। और ये जो अनुसूची ग्यारहवीं है इसमें कितने विषय हैं तो इसमें उनतीस विषय हैं। ये सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट है।
अब आठवीं अनुसूची में कितनी भाषा है? आप कहेंगे आठवीं अनुसूची में बाईस भाषाएं हैं, लेकिन मूल भाषाएं चौदह थी। जब संविधान लागू हुआ था उसमें आठवीं अनुसूची में चौदह भाषा थी। अब बाद में जितनी भी भाषा ऐड हुई है ना, बाईस बनी है, वो कब कब ऐड हुई है भाषा, किस अमेंडमेंट के जरिए ऐड हुई है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सवाल बनता है। जैसे कि बात करूं, पहली भाषा सिंधी ऐड की गई थी, इक्कीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ सड़सठ में हुई है। सिंधी को पंद्रहवीं भाषा के रूप में ऐड किया गया था, इक्कीसवां अमेंडमेंट उन्नीस सौ सड़सठ। उसके बाद तीन भाषाएं कोंकणी, मणिपुरी, नेपाली को इकहत्तरवां, इक्कीस इकहत्तर, इकहत्तरवां उन्नीस सौ बानवे के जरिए कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली को ऐड किया गया है। नेपाली भी ध्यान रखना, सवाल में पूछ लें निम्नलिखित में से कौन सी आठवीं अनुसूची में या फिर बाईस भाषाएं हैं, संवैधानिक भाषा कौन सी नहीं है, तो आप नेपाली ऑप्शन देंगे, आपका ये नेपाल की भाषा कैसे हो सकती है? भाई नेपाल की है, नेपाली है यहाँ पर। और ये तीन भाषा इकहत्तर में हुई थी, कोंकणी, मणिपुरी, नेपाली, और चार बोडो, डोगरी, मैथिली, संताली, चार हुई है बानवे कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट दो हज़ार तीन में। अब ये बाईस भाषाएं एक नज़र में देख लीजिएगा, पूछा जाता है निम्नलिखित में से कौन सी भाषा शामिल नहीं है, तो ध्यान रखना नेपाली शामिल है, इंग्लिश नहीं है, क्योंकि काफ़ी बार ऑप्शन में इंग्लिश देते हैं, इंग्लिश नहीं है दोस्तों यहाँ पर। और संस्कृत वगैरह है, ओडिया है, पंजाबी है, संस्कृत है, सिंधी, तमिल, तेलुगु, उर्दू, मैथिली, मलयालम, मिथई, कश्मीरी, कोंकणी, गुजराती, अब बाकी सभी ईजी हैं, बोडो वाली भी है। नेक्स्ट यहाँ पर आपको होमवर्क के रूप में प्रमुख फ्लैगशिप योजनाएं देख के जाना, मतलब फ्लैगशिप का मतलब सदाबहार वाली योजनाएं हैं। दो हज़ार चौदह की जो लेटेस्ट योजनाएं आई थी मोदी जी के कार्यकाल में, या उनसे पहले की जो अब तक योजनाएं चल रही हैं, लोक कल्याणकारी योजनाएं, ज़रूर देख के जाना, यहाँ से सवाल बन सकता है। और इन पर कोई संशोधन हुआ है लेटेस्ट में, वो भी बनता है। और कंप्यूटर में शॉर्टकट कुंजी से सवाल है वो इंपॉर्टेंट बन सकते हैं। तो इस टाइप ये पूरा एफर्ट लगा, एक घंटा प्लस वीडियो बन चुका है और आपके लिए यहाँ से आपको लगभग तीन से चार सवाल मिलने की संभावना बहुत ही ज़्यादा है। तो बिल्कुल आपकी फ्री में नंबर बन रहे हैं और उसकी pdf आप देख लीजिएगा और आपकी चीज़ें आसान हो जाएगी। और जो न्यू कैंडिडेट है या फिर जो टेक्स्ट बुक से अपना पास रिन्यू कराना चाहते हैं तो टीटीजी के कूपन कोड यूज़ कर लेना, अभी ऑफर चल रहा है, लाभ का फ़ायदा उठा सकते हो टीटीजी के कूपन कोड के साथ में। जब भी रिन्यू कराना हो या फिर new candidate Testbook Pass लेना हो, टीटीजी के कूपन कोड यूज़ कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, क्योंकि टेक्स्ट बुक पास में एक ही एग्जाम, आपकी एक ही पास में सभी एग्जाम छह सौ चालीस प्लस एग्जाम कवर हो जाते हैं। बाकी आपका एग्जाम का भी कमेंट सेक्शन में बताना, यदि आज आपका एग्जाम था तो क्या कुछ आपने अटैम्प्ट किया है, कितने अटैम्प्ट किए हैं, कितने आपके सही हो सकते हैं, वो भी आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। मिलते हैं ना वीडियो के साथ, धन्यवाद।